Hello students, welcome to RS Learning. Today we will discuss about the chapter Carbon and its compound. Now let us start. तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसमें इंट्रोडक्शन की एंड अकरेंस के बारे में। तो ध्यान समझिएगा, ये चैप्टर थोड़ा सा लेंदी है, एक एक पॉइंट को आप ध्यान समझिएगा। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन में देखेंगे Carbon क्या है। Carbon is a widely distributed element, एक वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट है और साथ में बहुत सारे कंपाउंड्स, मीन्स आप बोल सकते हैं इन्यूमरेबल। इन्यूमरेबल का मतलब क्या होता है? अनकाउंटेबल कंपाउंड्स फॉर्म करता है with oxygen and hydrogen. Hydrogen and oxygen के साथ मिलकर बहुत सारे अनकाउंटेबल कंपाउंड्स फॉर्म करता है। कौन? Carbon. ठीक है, और वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मीन्स आपको हर जगह इतना फैला हुआ है कि आपको हर जगह मिल जाएगा। ठीक है, Carbon. और साथ में बात करते हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। अगर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की हम लोग बात करते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्या है? एक ब्रांच है, ये क्या है? एक ब्रांच है, केमिस्ट्री की ब्रांच है, जिसमें कि सिर्फ स्पेसिफिक Carbon कंपाउंड के बारे में स्टडी करते हैं, Carbon कंपाउंड के बारे में स्टडी करते हैं। और साथ में क्या होता है कि Carbon के साथ साथ हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में इंक्लूड रहता है। ठीक है, तो अगर बात करेंगे, नॉर्मली बात करेंगे कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग स्टडी करते हैं मेनली Carbon कंपाउंड्स के बारे में। जैसे कि अगर एग्जांपल देखेंगे हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन मीनिंग से ही क्लियर हो रहा है, हाइड्रोजन प्लस Carbon. जो कंपाउंड्स हाइड्रोजन एंड Carbon से मिलकर बनते हैं उनको हाइड्रोकार्बन बोला जाता है। जैसे कि मीथेन दे रखा है, सी एच फोर, ईथेन दे रखा है, C two H six, methane. अब एक चीज यहाँ पर देखिएगा, ये Carbon एंड हाइड्रोजन, इसमें भी देखिए Carbon हाइड्रोजन, तो ये क्या है? हाइड्रोकार्बन से। अब एक चीज यहाँ पर देखिएगा कि एक Carbon सिंगल Carbon है, वन Carbon है, यहाँ पर टू Carbon है, अगर थ्री Carbon होते, फोर Carbon होते, फाइव Carbon होते, इस तरह से अगर वन Carbon है तो इसको बोलते हैं मीथ, टू Carbon है ईथ, इसलिए यहाँ पे मीथेन हो गया है। ठीक है, और टू Carbon है ईथेन हो गया, अगर थ्री होता प्रोप और फोर होता ब्यूट, ठीक है, इथेन, यहाँ पर इथेन आ रहा, प्रोपेन हो जाता, ब्यूटेन हो जाता, इस तरह से चलता है। क्लियर है? तो मीथेन, इथेन, अगर थ्री है प्रोप, अगर थ्री Carbon है प्रोप, अगर फोर है ब्यूट, फाइव है तो पेंट, सिक्स है, तो इस तरह से हेप्ट, हेक्स, इस तरह चलता रहता है, हेक्स हेप्ट। तो ये होता है meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, ये चलता रहता है कंटिन्यू। अगर इसकी बात करेंगे तो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो अभी बस मैं, मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया कि अगर एक Carbon होता है तो मैथ बोलते हैं, अगर टू होते हैं तो ईथ बोलते हैं, थ्री होते हैं प्रोप, फोर होते हैं तो ब्यूट, फाइव होते हैं पेंट, इस तरह से चलता रहता है। नाउ अब बात करते हैं कुछ एसिड्स हैं, जैसे दे रखा है एसिटिक एसिड, इसको फॉर्मिक एसिड भी बोला जाता है, C S three C double O H. Alcohol दे रखा है, ये मेथिल अल्कोहल दे रखा है, सी एस थ्री ओ एच। ये सारे क्या है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर आते हैं और इनकी हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर स्टडी करते हैं। क्लियर है? क्योंकि ये किसके हैं, ये Carbon कंपाउंड्स हैं। अब बात करते हैं इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। तो देखिए इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या होता है। इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बेसिकली हम लोग स्टडी करते हैं ऑक्साइड्स की, जो Carbon के ऑक्साइड्स हैं, कार्बोनेट्स हैं, बाइकार्ब-, बाइकार्बोनेट्स हैं, मेटालिक कार्बाइड्स हैं, तो इन सारी चीज़ों की हम लोग स्टडी करते हैं इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। जैसे एग्जाम्पल की बात करते हैं तो Carbon मोनोऑक्साइड हो गया, Carbon डाइऑक्साइड्स हो गया, या यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट दे रखा है, ये सारे ऑक्साइड्स हैं, ये कार्बोनेट हो गया, ये बाइकार्बोनेट हो गया, बाइकार्बोनेट, कैल्शियम बाइकार्बोनेट, ये कार्बोनिक एसिड है। तो जो इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, ये भी केमि-, आ, केमिस्ट्री की एक ब्रांच है जिसमें कि हम लोग स्टडी करते हैं oxides of Carbon, carbohydrates, सॉरी माफ कीजिएगा, carbonates, bicarbonates and metallic carbide. Clear है? अब इसके बाद बात करेंगे अदर कंपाउंड, जो कुछ और कंपाउंड्स हैं Carbon के, जैसे कि शुगर हो गया जिनके अंदर Carbon रहता है, Carbon प्रेजेंट रहता है, स्टार्च हो गया, फ्यूल हो गया, और साथ में सिंथेटिक फाइबर्स वगैरह हैं, तो इनमें क्या होता है, Carbon प्रेजेंट रहता है। ये तो हो गया बेसिक जो इंट्रोडक्शन था। अब नेक्स्ट बात करेंगे अकरेंस के बारे में, समझेंगे अकरेंस क्या होता है। देखिए जो Carbon है प्रेजेंट रहता है, दोनों ही स्टेट जो स्टेट्स हैं आपकी उनमें आपको मिलेगा। एक तो फ्री एंड कंबाइंड स्टेट, दोनों ही स्टेट में अवेलेबल होगा। फ्री में भी मिल सकता है आपको एंड कंबाइंड स्टेट में भी आप देखने को मिल सकता है। तो फ्री स्टेट में ये नेचर में प्रेजेंट रहता है, नेचर में प्रेजेंट रहता है किस क्रिस्टल फॉर्म में। किस फॉर्म में रहता है? क्रिस्टल फॉर्म में एंड एमॉर्फस फॉर्म में, दोनों ही फॉर्म में ये नेचर में प्रेजेंट रहता है। एक तो क्रिस्टल फॉर्म और दूसरा एमॉर्फस फॉर्म। क्रिस्टल फॉर्म क्या होते हैं आपके, जैसे डायमंड, ग्रेफाइट, ये भी क्या है, Carbon के फॉर्म। बात करते हैं कि एमॉर्फस क्या होता है, ये भी देखो कोल हो गया जैसे कि, ये सारे क्या होते हैं कि अर्थ के, जो अर्थ सरफेस के बिलो पाए जाते हैं, है ना। आपने देखा होगा जैसे कि कहीं आपकी डिगिंग या जो खुदाई चलती है ना, कोयले की खान बोलते हैं जैसे आप, माइनिंग वगैरह हो रही है, तो वहां पर क्या होता है कि इस तरह से चलता रहता है और अर्थ सरफेस के नीचे ये क्या होता है, डायमंड वगैरह या फिर ग्रेफाइट्स वगैरह, कोल्स वगैरह, तो वो वहां पर अवेलेबल हो जाता है, वहां पर मिल जाता है। क्लियर है? तो ये सारी चीजें होंगी। अब इसके बाद बात करते हैं, ये तो आपने देखा फ्री स्टेट में पाया जाता है Carbon. नाउ अब बात करेंगे कि कंबाइंड स्टेट में। तो कंबाइंड स्टेट में क्या होता है, जैसे कि आपने देखा एटमॉस्फेयर में Carbon डाइऑक्साइड प्रेजेंट है, तो Carbon डाइऑक्साइड CO2 तो किससे मिलकर बन रहा है, Carbon से। तो ये भी क्या है, Carbon प्रेजेंट है लेकिन कंबाइंड स्टेट में, क्योंकि ऑक्सीजन के साथ मिलकर बना रहा है। ठीक है, ऑक्सीजन के साथ क्या बना रहा है, Carbon डाइऑक्साइड बना रहा है, तो ये भी क्या है, कंबाइंड स्टेट में प्रेजेंट है इन द एटमॉस्फेयर. बात करेंगे कि और भी है, जैसे कि हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स हो गया, ठीक है, हाइड्रोकार्बन्स में जैसे नेचुरल गैस या फिर पेट्रोलियम, इनमें भी Carbon प्रेजेंट रहता है। नाउ सॉलिड स्टेट की बात करते हैं, जैसे वुड हो गया, सेलुलोज के फॉर्म में रहता है। प्लांट एनिमल्स की बात करेंगे, कार्बोहाइड्रेट्स के फॉर्म में रहता है। मिनरल्स की बात करेंगे, जैसे कि लाइम स्टोन हो गया, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया। तो आपका जो कंबाइंड स्टेट में कैसे कैसे मिल सकता है, सॉलिड में भी मिल सकता है, एनिमल प्लांट के अंदर भी मिलता है, मिनरल्स के फॉर्म में मिल सकता है, ठीक है। और हाइड्रोकार्बन जैसे कि आपका नेचुरल गैस हो गया, पेट्रोलियम हो गया, एंड जो Carbon डाइऑक्साइड है जो नेचर में प्रेजेंट है, इसके अंदर भी Carbon प्रेजेंट रहता है। ये क्या है, कंबाइंड स्टेट में प्रेजेंट रहता है Carbon. नाउ अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है, एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon. तो समझिएगा इसको, एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon क्या होते हैं। अगर कोई भी एलिमेंट, यहाँ पे तो Carbon की बात हो रही है, अगर आपका कोई भी एलिमेंट है, इसकी फिजिकल फॉर्म्स वन या मोर देन वन अगर फॉर्म रहती हैं, जो फॉर्म है अगर कई कई फॉर्म्स में प्रेजेंट रहता है, तो उनको बोला जाता है एलोट्रॉप्स। क्या बोलेंगे, allotropes. Means existence of an element, किसी एलिमेंट की जो एग्जिस्टेंस है एक से ज्यादा फॉर्म में अगर अवेलेबल है तो उनको बोला जाता है allotropes of the particular element. यहाँ पर अगर Carbon की बात हो रही है तो अगर Carbon के फॉर्म बहुत सारे हैं तो वो क्या हो जाएंगे, allotropes of the Carbon. Clear है? अब क्या होता है, जो एलोट्रॉप्स होते हैं, एलोट्रॉप्स में बेसिकली क्या रहता है, जो फिजिकल प्रॉपर्टी रहती है वो डिफरेंट रहती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी डिफरेंट रहती है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी क्या रहती है, सेम रहती है। केमिकल जो प्रॉपर्टीज हैं वो क्या रहती हैं, सेम रहती हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट रहती हैं। अब इसमें देखेंगे, जैसे कि अगर बात करते हैं कि क्या रीजन है कि फिजिकल प्रॉपर्टीज आपकी डिफरेंट रहती हैं। रीजन क्या रहता है कि जो एटम का जो स्ट्रक्चर है, सॉरी जो एटम का स्ट्रक्चर है, या बोल सकते हैं एटम का जो अरेंजमेंट है, आप प्रॉपरली उसको देखेंगे, एटम का जो अरेंजमेंट है वो क्या होता है, क्रिस्ट एटम का अरेंजमेंट रहता है, डिफरेंट रहता है। अगर एलोट्रॉप्स आपने क्या लिया, Carbon के दो एलोट्रॉप्स आपने पिकअप कर लिया, ठीक है, आपने लिए, तो दो आपके क्या है, एलोट्रॉप्स हैं, तो दोनों में जो एटम का अरेंजमेंट होगा वो क्या होगा, डिफरेंट होगा। तो इस वजह से इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं वो क्या होती हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होती हैं। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है, ये रीजन है जो आपको पूछा जा सकता है कि फिजिकल प्रॉपर्टी क्यों डिफरेंट रहती है, है ना, एलोट्रॉप्स के अंदर। तो क्यों होती हैं, क्योंकि जो एटॉमिक अरेंजमेंट है in crystal structure of the element वो क्या रहता है, डिफरेंट रहता है। तो एटॉमिक अरेंजमेंट की वजह से, डिफरेंट होने की वजह से जो उसकी फिजिकल प्रॉपर्टी है वो क्या रहती है, डिफर रहती है। अब लेकिन बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टी सेम क्यों रहती है। केमिकल प्रॉपर्टी इसलिए सेम रहती है क्योंकि आपका एलिमेंट तो Carbon ही है, Carbon तो चेंज हो नहीं रहा है, ठीक है, Carbon तो आपका जो एलिमेंट है वो तो सेम रहेगा, तो इस वजह से उसकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो क्या रहती हैं, सेम रहती हैं। क्लियर है। तो ये तो हो गया किसके बारे में, एलोट्रॉप्स के बारे में। कुछ और देखते हैं, जैसे कि एलोट्रॉप्स यहाँ पर दे रखी है, एलोट्रॉप्स ऑफ the Carbon. तो क्रिस्टलाइन फॉर्म का मतलब क्या है, अगर क्रिस्टलाइन फॉर्म दे रखा है, क्रिस्टलाइन फॉर्म का मतलब क्या है कि जो स्पेसिफिक अरेंजमेंट होता है, एक जो अरेंजमेंट होता है, जो एटम या पार्टिकल्स का अगर बात करते हैं तो एक सिस्टमेटिकली बेस वहाँ पर अरेंजमेंट रहता है, क्रिस्टल जो आपका क्रिस्टलाइन फॉर्म है, ठीक है, एक सिस्टमेटिक वे में, एक, एक आपका जो सिस्टमेटिक वे है उसमें क्या रहता है, अरेंजमेंट रहता है जो आपके पार्टिकल्स हैं। तो अगर बात करते हैं एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon की बात करते हैं तो आपके जो प्रेजेंट रहते हैं टू फॉर्म में रहते हैं, एक तो आपका क्रिस्टलाइन होता है और दूसरा आपका एमॉर्फस। तो क्रिस्टलाइन की बात करेंगे, क्रिस्टलाइन में क्या रहता है कि जैसे ग्रेफाइट हो गया, डायमंड हो गया, है ना, और फुलरेंस हो गया, तो ये जो रहते हैं क्रिस्टलाइन फॉर्म रहते हैं। डायमंड आप यहाँ पर आप देख सकते हैं, या ग्रेफाइट। देखिए अभी ये छोटा सा आपको ओवरव्यू है, आगे चल के आप बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं इन सबके बारे में, डायमंड हो, ग्रेफाइट हो या फिर आपका फुलरेंस हो, इनके बारे में सबके बारे में एक बार देखेंगे जो जो आपका सिलेबस में होगा। तो देखिए आपका डायमंड हो गया, ग्रेफाइट हो गया। अब फुलरेंस की बात करेंगे, फुलरेंस क्या रहता है, एक बक, एक बकी बॉल की तरह स्ट्रक्चर रहता है इसका, या बोल सकते हैं आप फुटबॉल देखिए हमने, फुटबॉल क्या रहती है, अगर ऊपर इस तरह से स्ट्रक्चर बने रहते हैं ना, इस तरह से ऐसे बने रहते हैं, हेक्सागोनल, पेंटागोनल, इस तरह से स्ट्रक्चर आपके बने रहते हैं। तो फुलरेंस जो रहता है आपका क्या बकी बॉल की तरह रहता है, एक हॉलो, एक आपका हॉलो केस की तरह रहता है जिसमें कि Carbon प्रेजेंट रहते हैं, Carbon के जो एटम है वो प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन कितने आपके वेरी करते हैं, थर्टी से लेकर नाइन हंड्रेड एटम तक रहते हैं, ठीक है, सब डिफरेंट डिफरेंट रहता है, अगर किसी में थर्टी है, किसी में फोर्टी है, किसी में सिक्सटी है, किसी में नाइन्टी है, वो सब अलग अलग उनके फिर नाम होते हैं। जैसे कि अगर बात करते हैं ये जो आपके सिलेबस में है, अगर सिक्सटी Carbon के एटम है, अगर Carbon के एटम क्या सिक्सटी है तो उसको बोलता है, उसको बोला जाता है बकमिंस्टर, क्या बोलते हैं, बकमिंस्टर फुलरेंस। क्या बोलेंगे, या आप, आपको जो नाम है वो याद रखना है, बकमिंस्टर फुलरेंस। क्या होता है, Carbon एटम कितने रहते हैं, सिक्सटी रहते हैं, और स्फेरिकल शेप में रहता है। Carbon एटम कितने रहते हैं, सिक्सटी रहते हैं।
साथ में जो एटम है उनका जो अरेंजमेंट रहता है मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल के अंदर कैसा रहता है, हेक्सो, हेक्सागोनल एंड पेंटागोनल। समझ रहे हो, हेक्सागोनल का मतलब इस तरह से रहेगा, ठीक है, इस तरह से रहेगा, ये हेक्सागोनल हो गया। पेंटागोनल का मतलब कैसे रहेगा, इस तरह से, ये पेंटागोनल। तो जो अरेंजमेंट है, जो एटम का अरेंजमेंट है, इस तरह से वो रहता है। नाउ अगर ऑब्टेन करने की बात करेंगे, कैसे इसको ऑब्टेन करते हैं, कैसे करेंगे, जो वेपराइज्ड आपका, जो वेपराइज्ड आपका ग्रेफाइट है, उसको जो आपका वेपराइज्ड, जो आपका वेपराइज्ड ग्रेफाइट है उसको कंडेंस करने के बाद जो आप कंडेंस करेंगे उसको, तो क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेगा बकमिंस्टर फुलरेंस या फुलरेंस आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको क्या कर सकते हैं, ऑब्टेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया किसके बारे में, क्रिस्टलाइन फॉर्म के बारे में। अब देखिएगा एमॉर्फस क्या रहते हैं। एमॉर्फस में ये बोल सकते हैं कि जो क्रिस्टलाइन, अगर आपने ऊपर क्रिस्टलाइन देखा था, ये माइक्रो हल्का सा कुछ ना कुछ थोड़े से इसमें, जो अंश बोल सकते हैं आप, कुछ रहता है, कुछ मीन्स क्रिस्टलाइन की अगर बात करते हैं तो माइक्रो लेवल पे इसमें प्रेजेंट रहता है। तो ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा जो अरेंजमेंट है पार्टिकल का आपका सिस्टमेटिक ढंग से मिलेगा, नहीं मिलता है, लेकिन हल्का सा अगर बोल सकते हैं आप वन परसेंट बोल सकते हैं, ठीक है। माइक्रो लेवल पे क्या मिल सकता है, इसमें क्रिस्टलाइन नेचर आपको अवेलेबल हो सकता है, मिल सकता है, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं, जैसे कि देखिए चारकोल की बात करेंगे, चारकोल हो गया जो किसके अंदर आता है, एमॉर्फस फॉर्म इसका, लैम्प ब्लैक हो गया या इसको सूट भी बोला जाता है, कोल हो गया, कोक हो गया, ये, ये सारे क्या है, एमॉर्फस फॉर्म है Carbon के। नाउ इसके बाद बात करेंगे, जैसे कि अगर चारकोल के अंदर देखेंगे, वुड भी देखेंगे, शुगर एंड बोन चारकोल देखेंगे, तो इनके बारे में हम लोग अभी, आने वाले जो क्लासेस हैं उसमें पढ़ेंगे बहुत अच्छे से, तो देखिएगा। तो ये तो था बेसिक इंट्रोडक्शन इसका एलोट्रॉप्स ऑफ द Carbon का। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, हाँ तो देखिएगा ये चैप्टर थोड़ा सा लेंदी है, जैसा मैंने बताया था आपको, तो पूरा आपका जो पेशेंस है बना रहना चाहिए और कंसंट्रेशन भी आपका यहाँ रहना चाहिए। जब मैं कंटिन्यू इतना पढ़ा सकता हूँ, पूरी इतनी लंबी क्लास ले सकता हूँ, तो भाई आप लोगों को भी इतना करना चाहिए, है ना, इसको कंटिन्यू देखना चाहिए। नहीं तो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ ब्रेक कर करके देखिएगा, आप थोड़ा सा आज देख लीजिएगा फिर कल देख लीजिएगा, लेकिन आपको पूरा कंप्लीट करना है। तो चलिए आप बात करते हैं, अब बात करेंगे क्रिस्टलाइन जो आपके एलोट्रॉप्स है, डायमंड और ग्रेफाइट की बात करेंगे, इसके स्ट्रक्चर की बात करेंगे। सबसे पहले स्ट्रक्चर में देखेंगे तो स्ट्रक्चर क्या है, जैसा अकरेंस आपने देखा था पीछे भी कि नेचुरली प्रेजेंट रहता है। अब लेकिन अगर बात करते हैं तो ये एम्बेडेड रहता है, मीन्स फंसा रहता है, जो हार्ड आपकी रॉक्स रहती हैं, रॉक्स के अंदर फंसा रहता है, ठीक है। जो अगर वर्ल्ड की बात करेंगे तो वहाँ पर अफ्रीका, ब्राजील में बहुत ज़्यादा मिलता है, ब्राजील और अफ्रीका में पाया जाता है, बहुत ज़्यादा मिलता है डायमंड। और जैसे अगर ग्रेफाइट की बात करेंगे तो ग्रेफाइट आपको वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट जो पार्ट्स हैं वहाँ पे मिल जाएगा आपको, ऐसा नहीं है कि एक ही जगह कहीं पे अवेलेबल ज़्यादा रहते हैं। अगर बात करते हैं जैसे दे रखा है एज प्लम्बेगो, प्लम्बेगो की तरह मिलता है ये। अगर इसकी एक्रोरेंस की बात करें तो प्लम्बेगो क्या रहता है, एक ब्लैक शीशा आप उसको बोल सकते हैं, काला शीशा, ठीक है, एक शीट टाइप में मिलता है इस तरह से, तो ब्लैक सॉलिड रहता है, इस फॉर्म में ये मिलता है, काला शीशा इसको बोल सकते हैं प्लम्बेगो, तो उस फॉर्म में ये नेचर में क्या रहता है, अवेलेबल रहता है, ठीक है। अगर बात करते हैं प्रिपरेशन की, तो डायमंड को आप प्रिपेयर कर सकते हैं, लेकिन आपको बहुत टेम्परेचर चाहिए, एक हाई टेम्परेचर और प्रेशर चाहिए। किस पर, जब आप क्या करेंगे, Carbon को सबट्रैक्ट, Carbon पे क्या लगाएँगे, एक high pressure and temperature apply करेंगे तो क्या होगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा डायमंड में। तो ये इतना सारा प्रेशर और टेम्परेचर आप कहाँ से, कहाँ से लेके आएँगे, तो ये काफ़ी डिफिकल्ट टास्क है, लेकिन प्रिपेयर आप कर सकते हैं, ठीक है। आइडियल कंडीशन में आप इसको क्या कर सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं आइडियल कंडीशन में। नाउ अब बात कर सकते हैं, आ, बात करेंगे, हाँ अब देखिएगा, तो अब बात करेंगे ग्रेफाइट की। तो ग्रेफाइट में क्या है, ग्रेफाइट को भी आप प्रिपेयर कर सकते हैं, आर्टिफिशियली प्रिपेयर कर सकते हैं, दोनों के कर सकते हैं। इसको कैसे करेंगे आप, क्या करिए, जो आपकी सिलिकॉन कार्बाइड है उसको क्या कर दीजिए, हीट करिए सिलिकॉन कार्बाइड को। इसको बोल सकते हैं आप thermal decomposition of the silicon carbide. Means आप, आप क्या कर रहे हैं, इसको हीट कर रहे हैं, हीट करते चले जा रहे हैं सिलिकॉन कार्बाइड को, तो उससे कन्वर्ट हो जाएगा वो किसमें, ग्रेफाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, ग्रेफाइट को आप प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये तो थे आर्टिफिशियल मेथड से आप उनको प्रिपेयर भी कर सकते हैं। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ डायमंड। डायमंड का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा रहता है, शेप ऑफ क्रिस्टल। तो देखिएगा कैसा इसका जो स्ट्रक्चर वो रहता है। इसका बेसिकली जो स्ट्रक्चर रहता है ऑक्टाहेड्रल रहता है। कैसा रहता है, ऑक्टाहेड्रल, और थ्री डी में रहता है, मीन्स थ्री डायमेंशनल में रहता है, ऑक्टाहेड्रल रहता है। और जो इसकी अगर, अ, साइड की बात करेंगे, एट साइड होती है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो अगर फेस भी देख सकते हैं, एक यहाँ पर हो गया, एक यहाँ पर हो गया, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर, और उधर भी देख सकते हैं, है ना। फोर आपके फ्रंट है और फोर आपके क्या हो जाएंगे, बैक वाले हो जाएंगे। तो आपके टोटल कितने, एट साइडेड क्रिस्टल रहता है, इसको बोलते हैं ऑक्टाहेड्रल शेप को। देखिए याद रखिएगा, जो शेप होता है किसका, डायमंड, अ, जो आपका डायमंड है वो उसका क्या रहता है, ऑक्टाहेड्रल, और थ्री डी में रहता है, थ्री डायमेंशनल में रहता है। बात करेंगे ग्रेफाइट की, ग्रेफाइट क्या रहता है, आपका सीट लाइक स्ट्रक्चर रहता है। कैसा रहता है, सीट, सीट लाइक स्ट्रक्चर रहता है, और ये टू डायमेंशन में रहता है, टू डी में रहता है। क्लियर है। अब देखेंगे इसकी जो क्रिस्टल लैटिस है, मीन्स पार्टिकल का जो अरेंजमेंट है कैसा रहता है। तो ध्यान से समझिएगा इसको, पार्टिकल्स का जो अरेंजमेंट है कैसा रहता है वो किसमें देखेंगे, क्रिस्टल लैटिस में। तो क्रिस्टल लैटिस में क्या है, देखिए अगर कोई भी अगर आपको सब्सटेंस दे रखा है, जैसे अगर आप एलिमेंट की बात करते हैं, एलिमेंट की आप स्टडी कर रहे हैं, तो क्या करते हैं, सबसे पहले आप एलिमेंट की स्टडी कर रहे हैं, उसके जो एटम, एटम की स्टडी करते हैं, मीन्स स्मॉलेस्ट यूनिट की स्टडी करेंगे तो होल की होल जो आपका पूरा, अ, सब्सटेंस है या फिर आपका एलिमेंट है उसकी आपकी स्टडी करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। एक यूनिट, छोटी स्मॉलेस्ट यूनिट उठाइए, उसकी स्टडी करिए, तो आप पूरी की पूरी उसकी कंबाइन पूरी होल स्टडी आप उसकी बता सकते हैं। तो ऐसे ही इसमें भी अगर ग्रेफाइट या फिर आपका का-, अ, डायमंड दे रखा है, अगर आपको उसकी क्या करना है, स्टडी करना है, तो उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट की स्टडी करिए। तो क्रिस्टल लैटिस की अगर बात करेंगे तो क्या होता है, एक छोटे छोटे पार्टिकल्स या बोल सकते हैं यूनिट से मिलकर बना हुआ होता है। वही जो यूनिट है आपकी, वही जो यूनिट है स्मॉलेस्ट यूनिट, उसको बोला जाता है टेट्राहेड्रल यूनिट। क्या होती है, टेट्राहेड्रल यूनिट। ये भी थ्री डी में रहती है, थ्री डायमेंशन में रहती है। तो अब अगर आपको डायमंड की स्टडी करनी है तो टेट्राहेड्रल यूनिट की स्टडी करिए, पूरी की पूरी डायमंड की स्टडी कर लेंगे आप। ऐसे ही डा-, अगर आपको ग्रेफाइट की स्टडी करना है तो जो आपका हेक्सागोनल सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट रहती है, हेक्सागोनल यूनिट, उसकी आप स्टडी करिए तो होल पूरी की पूरी आप ग्रेफाइट की स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, तो क्रिस्टल लैटिस आपकी क्या बनी होती है, टू डी में रहती है और हेक्सागोनल यूनिट से मिलके बनी हुई होती है। तो ये जो स्मॉलेस्ट यूनिट है, छोटी यूनिट है, इसको बोला जाता है हेक्सागोनल यूनिट। और डायमंड में क्या होता है, टेट्रागोनल यूनिट। अब इसका जो Carbon, अगर जो एटम है किस तरह से अरेंज रहते हैं, तो देखिएगा जो Carbon एटम है तो चारों तरफ फोर बॉन्ड रहते हैं इस तरह से, फोर Carbon से अटैच रहता है किसके अंदर, ये डायमंड के अंदर, जो आपकी टेट्राहेड्रल यूनिट है। इस तरह से चारों तरफ क्या रहते हैं, Carbon Carbon अटैच रहते हैं। और जो बीच में बॉन्ड रहता है उसको बोलते हैं, जो आपका बॉन्ड है उसको बोलते हैं कोवैलेंट बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड रहता है, कोवैलेंट बॉन्ड। और अब बात में देखिए, और साथ में एक चीज और देखेंगे, जो इसके बीच में लेंथ होती है, जो लेंथ होती है वो क्या रहती है, इक्वल रहती है। इस बात का भी ध्यान आपको रखना है। क्या रहता है कि जो Carbon एटम है किसके अंदर, टेट्राहेड्रल यूनिट के अंदर, वो क्या रहता है, फोर Carbon से अटैच रहता है by the, by covalent bond. और जो आपकी जो लेंथ है वो क्या रहती है, वो इक्वल रहती है, सेम रहती है। क्लियर है। अब अगर बात करते हैं ग्रेफाइट के अंदर, तो ग्रेफाइट में क्या रहता है, ग्रेफाइट जो Carbon रहता है तीन Carbon एटम के साथ अटैच रहता है, ये इस तरह से, ये आपके तीन Carbon एटम हो गए, ठीक है, तीन Carbon एटम के साथ अटैच रहता है। यहाँ पर आपका फोर्थ वाला Carbon नहीं रहता है, तीन Carbon एटम के साथ अटैच रहता है। और साथ में क्या है, ये जो तीन बॉन्ड होते हैं आपके कौन से रहते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड। कोवैलेंट बॉन्ड रहते हैं, वो भी आपके सेम लेयर में, एक ही लेयर में। जैसा आपने देखा था सीट, यहाँ पर देखा था सीट बन रही थी इस तरह से, ये आपकी सीट है, तो ऊपर वाली जो सीट है यहाँ पर Carbon रहेगा, तीन Carbon एटम से अटैच रहेगा, तीन Carbon एटम से अटैच रहेगा। जो उसका फोर्थ वाला है अरेंजमेंट वो दूसरी वाली लेयर के साथ रहता है। इस वजह से, इस वजह से क्या होता है कि जो फोर्थ है, फोर्थ वाला जो, आ, जो फोर्थ वाला उसका जो, आ, बोल सकते हैं आपका बॉन्ड है, वो क्या रहता है, वीक, काफी वीक रहता है, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, जहीं, जहाँ भी आप मरकर, आ, सॉरी, जहाँ भी आप उसको ग्रेफाइट को यूज करेंगे तो वहाँ पर मार्क छोड़ जाता है, है ना। ग्रेफाइट जैसे आप, आ, पेंसिल भी यूज करते हैं, आप, आप अगर ग्रेफाइट एक रॉड लेके आइए, उसको आप, आ, किसी, आप जो ब्लैंक पेपर है, वाइट पेपर है, तो उस पर आप चलाइएगा तो क्या हो, मार्क छोड़ेगी। तो किस वजह से रहता है, क्योंकि जो आपकी लेयर है, मीन्स सेकंड वाली जो लेयर रहती है, अब इसको समझिएगा ध्यान से, क्या रहता है, लेयर्स रहती है इसके अंदर, पैरेलल लेयर रहती है, एक ऊपर रहेगी एक नीचे रहेगी, इस तरह से लेयर्स रहती हैं। क्या रहती हैं, लेयर्स रहती हैं, और एक दूसरे से हेल्ड होती है, मीन्स एक दूसरे से बिल्कुल बंधी हुई है, लेकिन एक फोर्स रहता है, एक जो फोर्स होता है काफी वीक फोर्स रहता है, very weak force. Van der Waals इसको बोलते हैं, वांडर वाल फोर्स। कौन सा फोर्स रहता है, वांडर वाल फोर्स। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, ये देखिएगा, ये आपका कौन सा फोर्स है, ये वांडर वाल फोर्स है, ये वाला, ये आपका कौन सा फोर्स है, वांडर वाल फोर्स है। और यहाँ पर जो अरेंजमेंट आपका दिख रहा है, यहाँ पर ये जो अटैचमेंट है वो क्या आपका, वो आपका कोवैलेंट बॉन्ड है। तो इस वजह से इसमें क्या van der Waals force and covalent bond दोनों ही आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर बात करते हैं डायमंड की बात करते हैं, तो डायमंड में क्या रहता है कि चारों के चारों Carbon अटैच रहते हैं और साथ में कोवैलेंट बॉन्ड के साथ अटैच रहते हैं, ठीक है, कोवैलेंट बॉन्ड के साथ अटैच रहते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक आपका क्या है ये। अब लेकिन क्या रहता है इसमें कि एपाइस, एपिसिस, एपिसिस क्या रहता है कि यहाँ पर आप देख रहे हैं आपका वर्टिस है, वर्टिसेस है, तो यहाँ से ये सारे देखो अटैच हुए हैं, एक पीछे होगा तो फोर Carbon आपके अटैच होंगे। यहाँ पर इतना देखिएगा इसको आप, देखिए मैं साफ कर दे रहा हूँ थोड़ा सा, हाँ इतना आप देखिएगा इस तरह से। ये आपकी जो यूनिट है कौन सी है, ये आपका टेट्राहेड्रल यूनिट है, टेट्राहेड्रल यूनिट है। तो नीचे वाला पार्ट मत देखिए, आप ऊपर वाला देखिए। तो इस तरह से अरेंजमेंट रहता है, एक पीछे होगा जो आपको दिख नहीं रहा है। तो ऐसे इस तरह से अरेंजमेंट रहता है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं, आपने देखा भी होगा यहाँ पर एक और Carbon रहता है जो नीचे Carbon होगा। तो इस तरह से जो अरेंजमेंट है आपका क्या रहता है, किसके अंदर, डायमंड के अंदर रहता है। दो ही आपके, ये देखो जहाँ पर पॉइंट बनी हुई है आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये आपके जो डॉट, डार्क डॉट है वो क्या आपके Carbon एटम है और कोवेलेंट बॉन्ड है। क्लियर? तो आप इसको देख सकते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड है। नाउ ये तो था किसके बारे में, डायमंड और ग्रेफाइट के स्ट्रक्चर के बारे में। और इसमें भी आप देख सकते हैं, ये देखो वंडरवाल फोर्स है, ये नीचे जो सेकंड वाली लेयर्स है जहां पर Carbon अटैच है, देखिए यहाँ पर भी Carbon है, ये भी Carbon है, ये भी Carbon, लेकिन वंडरवाल फोर्स अटैच रहते हैं। ठीक है, तो ये तो था स्ट्रक्चर के बारे में, ग्रेफाइट एंड डायमंड के बारे में। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। देखिएगा अब जो नेक्स्ट आपका टॉपिक है वो क्या है आपका, properties of diamond and graphite. क्या है आपका, properties of diamond and graphite. तो प्रॉपर्टीज में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में। किसके बारे में, फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो देखिएगा फिजिकल प्रॉपर्टीज में आपका क्या है, सबसे पहले कलर में देखिएगा तो कलर क्या रहता है, जैसे आपने एक्चुअल में जो, अ, डायमंड है वो तो कभी देखा नहीं होगा, लेकिन मूवीज वगैरह या फिर कहीं आपने गूगल वगैरह सर्च करिएगा तो आपको स्टोन दिखेगा, एक स्टोन की तरह रहता है जो कि आपका कैसा रहता है, कलरलेस रहता है। क्या रहता है, कलर्स, आ, उसका कलर कोई भी कलर नहीं रहता है, कलरलेस रहता है, और साथ में ट्रांसपेरेंट भी आपको दिखेगा, वो कैसा ट्रांसपेरेंट दिखेगा। अब साथ में अगर कोई इम्प्योरिटीज है इसके अंदर तो इम्प्योरिटीज आपको कैसे दिखेगी, एक माइल्ड टिंग की तरह, माइल्ड टिंग मीन्स आपका हल्का कलर एक स्पॉट टाइप का दिखेगा, माइल्ड टिंग की तरह वो आपको इसमें दिखेगी। क्लियर है। अगर बात करते हैं जैसे कि, अ, ग्रेफाइट की बात करेंगे तो ग्रेफाइट क्या रहता है, ब्लैकिश ग्रे, एक इसका जो कलर रहता है कैसा रहता है, ग्ला-, अ, ब्लैकिश ग्रे रहता है और ओपेक रहता है। जैसे डायमंड आपने देखा ट्रांसपेरेंट था, ये क्या रहता है, ये सब्सटेंस आपका क्या कैसा रहता है, ओपेक रहता है। साथ में क्या रहता है, opaque solid with metallic lustre, अ, इसके पास मेटल की प्रॉपर्टी होती है, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, मेटालिक लस्टर्स भी इसके पास प्रॉपर्टी होती है। मीन्स अगर जब आप देखेंगे जैसे, अ, पेंसिल है, पेंसिल की जो आपकी लीड है उसको देखेंगे तो वो चमकती हुई नजर आएगी, तो वो क्या होता है, मेटालिक लस्टर्स होता है इसका, मेटालिक लस्टर मीन्स चमक आप उसको देख सकते हैं। तो ये तो हो गया किसमें, ग्रेफाइट और डायमंड के कलर के बारे में। नाउ अब बात करते हैं नेचर कैसा होता है। नेचर की बात करते हैं तो आपका जो डायमंड रहता है वो हार्ड रहता है, काफी हार्ड रहता है। अगर नेचुरली बात करेंगे तो हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस, ये क्या रहता है, हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस रहता है, सबसे ज्यादा हार्ड सब्सटेंस है। किस वजह से, क्या रीजन होता है, क्योंकि जो Carbon Carbon का जो बॉन्ड, बॉन्ड रहता है वो क्या रहता है, उसकी जो स्ट्रेंथ है काफी स्ट्रांग रहती है, स्ट्रेंथ ज्यादा रहती है, ठीक है। और यूनिफॉर्मली भी डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। यूनिफॉर्मली का मतलब क्या है कि जैसे आपने देखा था Carbon Carbon का जो, अ, बॉन्ड बन रहा था उसके जो बीच की डिस्टेंस थी वो क्या थी, इक्वल थी। तो मीन्स यूनिफॉर्मली डिस्टेंस भी है, तो इस वजह से जो स्ट्रेंथ है वो तो स्ट्रांग रहेगी, साथ में यूनिफॉर्मिटी की वजह से जो डायमंड है आपका वो हार्ड रहता है। और साथ में क्या रहता है, जो आपकी क्रिस्टल लेटस रहती है, क्रिस्टल लेटस भी आपकी रिजिड एंड स्टेबल रहती है। इस वजह से जो नेचर है डायमंड का वो क्या रहता है, हार्ड रहता है। क्लियर है। अब बात करेंगे देखिए ग्रेफाइट के अंदर, ग्रेफाइट में क्या रहता है, ग्रेफाइट एक सॉफ्टेस्ट सब्सटेंस है। ये क्या है, एक सॉफ्ट सब्सटेंस है। अब सॉफ्ट किस वजह से होता है, होता है, क्या रीजन है, क्योंकि आपने देखा था कि Carbon जो है थ्री Carbon से तो अटैच है, एक लेयर में थ्री Carbon से तो अटैच है, लेकिन जो इसकी सेकंड वाली लेयर होती है, सेकंड वाली लेयर होती है जिससे जो अटैच रहता है Carbon, वो क्या रहता है, वांडरवाल फोर्स के थ्रू। किससे अटैच रहता है, वो जो वांडरवाल फोर्स है आपका वो क्या रहता है, वीक रहता है, काफी वीक रहता है। इस वजह से जो लेयर है एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करती हैं और साथ में एक मार्क पेपर पे एक मार्क छोड़ देती हैं। जैसे आप, अ, जो पेंस, अ, पेंसिल वगैरह लीड यूज करते हैं, अगर आप उसको चलाएँगे है ना, अ, पेपर पे यूज करेंगे तो क्या एक मार्क देखने को मिल सकता है। तो ये किस वजह से होता है, जो आपकी जो सेकंड लेयर है वो, वो एक दूसरे के ऊपर वो स्लाइड होती रहती है, कि जो फोर्स है Carbon Carbon का जो फोर्स है उनके बीच में क्या रहता है, काफी वीक रहता है। नाउ अब बात करते हैं डेंसिटी की बात करेंगे तो डेंसिटी में देखिएगा तो डेंस सॉरी हाँ डेंसिटी में देखिएगा, डेंसिटी क्या है, हाँ तो डेंसिटी में देखिएगा डेंसिटी क्या रहती है, डेंसिटी रहती है, अगर डायमंड की बात करते हैं तो ये क्या रहता है, ये काफ़ी कॉम्पैक्ट रहता है, इस वजह से इसकी जो डेंसिटी है वो हाई डेंसिटी रहती है। कॉम्पैक्ट का मतलब समझिए कि आपने देखा था जो Carbon Carbon का जो, आ, बॉन्ड था या जो उसकी लेंथ थी वो इक्वल थी, साथ में क्या रहती है बहुत कम रहती है, जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या रहती है बहुत कम रहती है। मीन्स बोल सकते हो distance between the, uh, two carbon atom, जो Carbon एटम है उनके बीच की जो डिस्टेंस रहती है काफ़ी कम रहती, काफ़ी कम होती है, इस वजह से काफ़ी कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है। क्या रहता है, काफ़ी कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर होता है, और इस यही रीजन है कि जो डेंसिटी है डायमंड की वो क्या रहती है, हाई हो जाती है। नाउ अब बात करते हैं डेंसिटी ऑफ ग्रेफाइट की। तो ग्रेफाइट में क्या रहता है, आपने देखा था कि जो, अ, Carbon है फोर्थ वाले Carbon से अटैच रहता है with the van der Waals force से, तो वहाँ पर जो इसकी जो डिस्टेंस रहती है हाई डिस्टेंस रहती है, distance between the layer of the carbon atom is high. तो इस वजह से यही रीजन होता है जो डेंसिटी होती है किसकी, ग्रेफाइट की, वो लो रहती है। या आप बोल सकते हो यहाँ पर आपने देखा था compactness of the crystal lattice, mean जो आपका सॉरी क्रिस्टल स्ट्रक्चर, जो आपका क्रिस्टल स्ट्रक्चर है वो कॉम्पैक्ट रहता है, लेकिन यहाँ पर जो आपका क्रिस्टल स्ट्रक्चर रहता है ग्रेफाइट में वो क्या रहता है, ओपन क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, अब इसमें बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी की, कि भाई कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। तो अगर डायमंड में देखेंगे तो डायमंड क्या होता है कि इसमें कोई भी, कोई भी इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं रहता है। मीन्स आप बोल सकते हैं कि absence of free electron in the crystal, जो आपकी क्रिस्टल है उसमें क्या रहता है, एब्सेंस रहता है फ्री इलेक्ट्रॉन का। इस वजह से इलेक्ट्रिसिटी को ये कंडक्ट नहीं करते हैं। ये किस कैटेगरी में आते हैं, नॉन कंडक्टर की कैटेगरी में आते हैं। ना ही इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं और ना ही हीट को कंडक्ट करते हैं। Very poor conduction, conductor of heat, ये जो कंडक्शन है हीट का वो बहुत कम होता है। ठीक है, किसके अंदर, डायमंड के अंदर। तो या आप बोल सकते हैं कि ये दोनों क्या है कि ये नॉन कंडक्टर में आते हैं, सॉरी, जो डायमंड आपका नॉन कंडक्टर में आता है, और दोनों को ही जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी है उसको भी कंडक्ट बिल्कुल कम, बिल्कुल नहीं करते, बिल्कुल ना के बराबर करते हैं। ऐसा आप बोल सकते हो कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहते हैं। लेकिन अगर बात करते हैं हीट की बात करते हैं तो वेरी पुअर, हल्का सा बोल सकते हैं कि हीट को कंडक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप बिल्कुल ना के बराबर इसमें भी समझिए, very poor conductor of heat. Clear है। अगर बात करते हैं ग्रेफाइट की, तो ये गुड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के एंड हीट के, दोनों के ही गुड कंडक्टर रहते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है या फिर मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स है वो प्रेजेंट रहते हैं इन द क्रिस्टल। क्लियर है। अगर डायमंड की बात करते हैं, ध्यान समझिएगा, डायमंड की बात करते हैं तो ये नॉन कंडक्टर है ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, लेकिन अगर हीट की बात करते हैं तो very poor conductor of heat. अगर ग्रेफाइट की बात करते हैं तो good conductor of heat and electricity both, दोनों के ही गुड कंडक्टर होते हैं, क्योंकि प्रेजेंट, इनमें प्रेजेंट रहते हैं क्या, मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज। तो केमिकल प्रॉपर्टीज देखिएगा, अभी आपने फिजिकल प्रॉपर्टीज देखी थी, अब बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज की। तो केमिकल प्रॉपर्टीज देखेंगे ये क्या रहता है, वेरी इनर्ट, जो, अ, केमिकली वेरी इनर्ट रहते हैं, किसी के साथ कोई भी मोस्ट केमिकल रहते हैं उनके साथ रिएक्शन कोई भी नहीं करते हैं, कोई भी रिएक्शन नहीं करते, do not react with the most chemical, ज्यादातर केमिकल्स के साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करते हैं। अब इसमें देखिएगा कि less prone to chemical attack, अगर कोई भी, अ, अटैक हो रहा है केमिकल का तो क्या इस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता, बहुत कम इफेक्ट पड़ता है, लेस प्रोन मीन्स बहुत कम इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर रहता है इसका कॉम्पैक्ट रहता है। इस वजह से अगर कोई भी आप स्ट्रॉन्ग केमिकल जैसे मान लो H two S O four आपने इस पर डाल दिया तो इस पर बहुत कम इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि जो इसका स्ट्रक्चर रहता है काफ़ी कॉम्पैक्ट रहता है, बहुत ना के बराबर इस पर इफेक्ट पड़ता है, कोई भी अगर केमिकल आप लेके इस पर आपने डाल दिया। नाउ अब बात करते हैं ग्रेफाइट की। तो ग्रेफाइट में क्या रहता है, ये स्लाइटली मोर रिएक्टिव, ये थोड़ा सा ज़्यादा रिएक्टिव रहता है देन डायमंड से, and more prone to chemical attack. अगर कोई भी अगर केमिकल अटैक इस पर करते हैं तो क्या हो जाएगा, इस पर इफेक्ट देखने को मिल सकता है, क्योंकि जो स्ट्रक्चर रहता है इसका कैसा रहता है, ओपन स्ट्रक्चर रहता है। कैसा रहता है, ओपन स्ट्रक्चर रहता है। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। अगर इसको बर्न करना है आपको एयर में या फिर ऑक्सीजन में, आपको क्या करना है, इसको बर्न करना है। जब आप बर्न करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये बर्न हो जाएगा। डायमंड को अगर बर्न करना चाहें तो बर्न हो सकता है, लेकिन टेम्परेचर आपका क्या होना चाहिए, 900 डिग्री सेल्सियस तक लेके जाना पड़ेगा, तब जाके ये बर्न होगा। अगर आप हीट करेंगे, अगर आप हीट करेंगे एटमॉस्फेयर में, मीन्स बोल सकते हैं प्रेजेंट आपका क्या है, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन होना चाहिए। एटमॉस्फेयर में क्या है, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो वहाँ पर जब आप इसे हीट करेंगे तो ये आग पकड़ लेगा, है ना, आग को पकड़ लेगा। अगर जैसे ये 800 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचता है, जैसे आग पकड़ेगा, साथ में जो CO2 है, CO2 release होती है, CO2 release होती है, ये आपको ध्यान रखना है। नाउ और ये क्या है, it is a pure form of carbon. अगर बात करते हैं किसकी, डायमंड की, एक Carbon का प्योर फॉर्म है। क्लियर है? तो ये तो हो गया, ये आपको अब समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें। अब इसके बाद देखिएगा, अ, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, इसी के अंदर अब ग्रेफाइट में देखेंगे तो ग्रेफाइट क्या है, तो ये बर्न नहीं, ये आपका बर्न नहीं होता है। अगर एयर में आप इसको बर्न करना चाहें तो बर्न नहीं हो सकता है, ठीक है, बर्न नहीं होता है। लेकिन जब आप इसे हीट करेंगे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में या एटमॉस्फेयर में, आप जब इसे हीट करेंगे तो क्या होगा, ये ब्राइट, ब्राइटली थोड़ा सा इसका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा। It बर्न ब्राइट, सॉरी, माफ कीजिएगा, ये थोड़ा सा ब्राइटली जो मीन्स बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा, ये बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, जैसे ये 700 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचता है तो ये बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा। ये भी बर्न होता है डायमंड भी आपका, लेकिन 800 डिग्री सेल्सियस तक बर्न होता है। लेकिन जैसे ही ये 700 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचा तो क्या हो जाएगा, ये बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा और साथ में carbon dioxide and carbon monoxide भी क्या करता है, फॉर्म करता है, carbon dioxide and carbon monoxide. और साथ में क्या है, एस, थोड़ा सा इसका जो एस है, जो बचा हुआ स्मॉल अमाउंट ऑफ एस भी वहाँ पे प्रोड्यूस करता है, जो आपको देख सकते हो उसको आप। लेकिन यहाँ पे आपको जो टेम्परेचर कहाँ तक ले जाना पड़ेगा, 700 डिग्री सेल्सियस। नाउ अब बात करते हैं एक्शन ऑफ केमिकल रिएक्टेंट्स। जो केमिकल रिएक्टेंट्स हैं, जैसे कि बात करते हैं कि आप एसिड्स वगैरह हो गया, एल्कली हो गया, तो इनके साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करता है, कोई भी रिएक्शन नहीं कर सकता है, कोई भी रिएक्शन नहीं करता है विद केमिकल एजेंट। जो आपके एसिड हो गया या फिर एल्कलीन हो गया या बेस हो गए, तो उनके साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करता है। कौन, डायमंड। अगर डायमंड की बात करते हैं, do not react with chemical reactants. Example दे रखे जैसे एसिड हो गया या फिर एल्कली हो गया या फिर कुछ भी आपके जो बेस वगैरह होते हैं, उनके साथ कोई भी रिएक्शन नहीं करता। नाउ अगर बात करते हैं कि ग्रेफाइट की बात करते हैं तो क्या होता है, react with strong oxidising agent. जो आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं उनके साथ रिएक्ट कर जाता है क्या, ग्रेफाइट। जैसे कि एच एन ओ थ्री हो गया, एच टू एस ओ फोर हो गया, इनके साथ रिएक्ट करता है और साथ में Carbon डाइऑक्साइड को रिलीज करता है। नाउ ये तो था आपका प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है, आपकी प्रॉपर्टी थी, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज थी। तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। देखिएगा अब जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है वो क्या है आपका, uses of diamond and graphite. Uses of diamond and graphite. तो इसको ध्यान समझिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यूजेज ऑफ डायमंड की। डायमंड की यूजेज की बात करेंगे तो इसमें देखेंगे हम लोग क्या-क्या देखने वाले हैं। हम लोग इसके एप्लीकेशंस देखेंगे, साथ में क्या रीजन है जिस वजह से हम लोग इसको यूज कर रहे हैं, और इसके साथ साथ कि कौन सा फॉर्म है, डायमंड हो या फिर आपका ग्रेफाइट हो, कि कौन सा फॉर्म है जो कि हम लोग इसमें यूज कर रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे कि जो डायमंड है आपका, उसका हम लोग यूज कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, एज ए हार्ड मटेरियल। अगर उसका हार्ड मटेरियल यूज कर रहे हैं, बात करेंगे एप्लीकेशन की, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन की। तो इंडस्ट्री में किस तरह से हम लोग इसका यूज करते हैं, आपकी क्या है, ड्रिलिंग करना है, ठीक है। तो ड्रिलिंग मशीन, या जैसे आपने नॉर्मल देखी होगी कि आपको घर पे कुछ ना कुछ आपको ड्रिल करवाना होता है, जैसे कि आपको एक वॉल है वो ड्रिल करवाना है, तो आप सिंपल आसपास कोई मैकेनिक को लेके आते हैं और ड्रिल करवा लेते हैं। तो वो क्या आपकी नॉर्मल ड्रिल मशीन होती है। लेकिन अगर आप इंडस्ट्री में जाएँगे तो आपकी वहाँ पर ड्रिल मशीन होती है, लेकिन उसका जो कटिंग टूल रहता है, जो आपकी टिप रहती है, जो उसकी टिप रहती है वो क्या रहती है, काफ़ी हार्ड रहती है, और किससे बनी हुई होती है, डायमंड से बनी हुई होती है, जिससे कि आप किसी भी हार्ड सब्सटेंस है, कोई भी हार्ड आपका मटेरियल है, उसको आप क्या कर सकें, आप इजीली वे में उसको ड्रिल कर सकें। तो डीप डीप बोरिंग ड्रिल में इसका यूज किया जाता है, किसका, डायमंड का, एज ए टिप। वहाँ पर टिप, जो आपकी टिप रहती है कटिंग टूल की, वहाँ पर इसका यूज किया जाता है। अब बात करते हैं जैसे कटिंग में, कटिंग में भी किसी जैसे आपको गिलास का कटिंग करना है या फिर आपको अदर कोई और अदर आपका जो अदर आपका डायमंड है उसको कट करना है, तो as a diamond cutting tool use किया जाता है। किसके अंदर भी, किसके अंदर, कटिंग के अंदर भी। तो ये तो था आपका इंडस्ट्री में किस तरह से यूज किया जाता है। नाउ अब ये जो रीजन है, क्या रीजन है किस वजह से इसको यूज किया जाता है, रीजन क्या है? रीजन है क्योंकि ये काफ़ी हार्ड रहता है, जो आपका सब्सटेंस है, जो आपका डायमंड है वो क्या है, काफ़ी हार्ड है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है। अब क्यों हार्ड होता है, आपने पीछे भी देखा था, क्योंकि जो बॉन्ड की जो यूनिफॉर्मिटी है या फिर स्ट्रेंथ है वो क्या रहती है, हाई रहती है। ठीक है, यूनिफॉर्मली जो बॉन्ड है वहाँ पर बॉन्ड का जो स्ट्रक्चर वो रहता है आपका, और साथ में स्ट्रेंथ भी काफ़ी ज़्यादा रहती है। और अगर जो क्रिस्टल लैटिस उसकी बात करते हैं तो स्टेबल रहता है और रिजिड क्या रहता है, रिजिड रहता है, इस वजह से हम इसको यूज करते हैं। ये तो रीजन हो गया। अब कौन सा फॉर्म है जो कि हम लोग इसमें यूज कर रहे हैं, कौन सा फॉर्म रहता है? जनरली हम लोग ब्लैक डायमंड यूज करते हैं, किसमें, एज ए हार्ड मटेरियल। ठीक है, जब हम लोग उसको कटिंग कर रहे हैं या फिर ड्रिलिंग कर रहे हैं तो कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, ब्लैक डायमंड यूज करते हैं। कौन सा, ब्लैक डायमंड। क्लियर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है, एज ए जेम, कि जेम की तरह हम लोग यूज करते हैं। जेम क्या होता है आपका, जेम आपका क्या रहता है, जैसे कि आपकी जो पेरेंट्स वगैरह हैं वहाँ पर देखिएगा, उनसे आप हो सकता है जो रिंग वगैरह पहन रखी होंगी या आपकी मदर है उन्होंने ज्वेलरी वगैरह पहन रखी होगी, तो ज्वेलरी में आपने देखा होगा इसको जेम को क्या बोलते हैं, नंग बोलते हैं या फिर पंचमुखी या फिर त्रिमुखी कुछ ऐसा करके बोलते हैं, त्रिमुखी नंग, पंचमुखी नंग, या फिर मणि बोलते हैं, है ना, या फिर कोई रत्न वगैरह बोलते हैं, इस तरह से बोलते हैं ना। तो वो क्या रिंग वगैरह या फिर ज्वेलरी वगैरह में उनका यूज किया जाता है, किसका, एज ए जेम उसका यूज किया जाता है, रत्न वगैरह, है ना। तो ये सारा है। आ, अब इसका यूज क्यों किया जाता है, क्या रीजन होता है, वो रीजन है क्योंकि स्पार्किंग ब्रिलियंस की वजह से। किस वजह से, स्पार्किंग ब्रिलियंस। स्पार्किंग ब्रिलियंस क्या होता है कि क्योंकि जो नंग होता है आपका, जो आपका जैम है वो क्या होता है, चमक मारता रहता है, चमकता रहता है, है ना। अब किस वजह से, क्या रीजन होता है स्पार्किंग ब्रिलियंस का, क्या रीजन होता है, due to high refractive index. Refractive index सिर्फ आपको इतना याद रखना, हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स या फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपकी क्या रहती है, हाई रहती है। अब देखिए ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नया टर्म आ गया, क्या होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अभी आप इसको सिर्फ याद कर लीजिएगा, जब आप क्लास नाइन्थ या टेंथ में पहुंचेंगे, जब आप हमसे फिजिक्स पढ़ेंगे तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, ठीक है। देखिए मैं नॉर्मली फिजिक्स और मैथमेटिक का ही टीचर हूँ, और अब आप लोग बोलते रहते हैं बायोलॉजी भी पढ़ा देता हूँ, केमिस्ट्री भी पढ़ा देता हूँ, हिस्ट्री भी कभी-कभी पढ़ा, पढ़ाई है मैंने, ज्योग्राफी भी। तो यार देखो इतना सब्जेक्ट है, वैसे मेरा जो कोर सब्जेक्ट है वो क्या है, physics and mathematics up to tenth class. Eleventh के बाद इलेवेंथ ट्वेल्थ और मैं पढ़ाता हूँ, फिजिक्स पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं वहाँ पर जा नहीं पा रहा हूँ, आप लोगों से ही छुटकारा नहीं मिल पा रहा हूँ, फिफ्थ और टेंथ क्लास से ही मैं नहीं निकल पा रहा हूँ, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें हैं, लोग आप, आप लोग क्वेरीज करते रहते हैं कि सर ये पढ़ाइए ये पढ़ाइए।
तो मेरा कोर सब्जेक्ट यही है फिजिक्स और मैथमेटिक्स, तो आप उनसे जरूर पढ़िएगा, उनको जरूर पढ़िएगा अच्छे से, ठीक है। मैं इसकी गारंटी देता हूँ आपको कि अगर आप मैथमेटिक्स और फिजिक्स मेरा पढ़ेंगे और साथ में अपनी जो क्वेरीज वगैरह, जो अपने डाउट है सारे क्लियर करते चले जाएंगे, मेरे साथ अटैच रहेंगे, तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट विश्वास दिलाता हूँ कि आपको कोई फेल नहीं कर सकता, आप पीछे नहीं हो सकते फिजिक्स और मैथमेटिक्स में, ठीक है। इनकी गारंटी नहीं लेता हूँ मैं Chemistry और बायोलॉजी की और अदर सब्जेक्ट्स की, लेकिन मैं फिजिक्स और मैथमेटिक्स की आपके साथ गारंटी लेता हूँ कि आप बिल्कुल कभी पीछे नहीं रहेंगे इनमें, बहुत अच्छा करेंगे आप। लेकिन आप पहले सारे वीडियो देखिएगा और कंसर्न करिएगा मुझसे जो भी आपके डाउट्स हैं तब। तो चलिए बात करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट हो गया, चलिए बात करते हैं। अब बात करेंगे कि, अ, जनरली ये कलर कौन सा फॉर्म है जो यूज़ करते हैं हम लोग, किसमें, एज ए जेम में डायमंड को। तो कौन सा फॉर्म यूज़ करते हैं, एक कलरलेस रहता है और साथ में पॉलिश डायमंड यूज़ करते हैं। कौन सा डायमंड, पॉलिश डायमंड यूज़ करते हैं और कलरलेस डायमंड यूज़ करते हैं। साथ में कट वगैरह करके डायमंड को निकालते हैं, कट वगैरह करके उन डायमंड्स का हम लोग यूज़ करते हैं। जैसे कटिंग हो रहा है डायमंड की तो उसका हम कै-, कै-, कैसे यूज़ करते हैं, एज ए जैम यूज़ कर लेते हैं, ज्वेलरी में उनका यूज़ कर लेते हैं हम लोग। काफ़ी लेकिन एक्सपेंसिव ज्वेलरी आइटम होते हैं वो, ऐसा नहीं है कि बहुत सस्ते मिल जाते हैं, काफ़ी, काफ़ी की उनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है, प्राइस बहुत ज़्यादा रहती है उनकी, एक्सपेंसिव आइटम रहते हैं ऑफ ज्वेलरी के, उनमें डायमंड का यूज़ किया जाता है एज ए जेम। नाउ ये तो था, uh, usage of the, uh, usage of diamond. अब बात करते हैं यूजेज ऑफ ग्रेफाइट की बात करते हैं। तो ग्रेफाइट में सबसे पहले जो यूज है आपका, जो फर्स्ट यूज है वो क्या है, lead. As a lead of pencil. आपने पेंसिल यूज करते हैं तो पेंसिल में जो लीड रहती है वो किसकी रहती है, डायमंड की, अ, सॉरी माफ कीजिएगा, वो उसकी ग्रेफाइट की रहती है, डायमंड की नहीं रहती है। डायमंड की हो जाएगी तो, तो फिर, अ, हो गए कंगाल आप, है ना। किसकी रहती है, वो रहती है ग्रेफाइट की। अब देखिए ग्रेफाइट की रहती है लेकिन प्योर ग्रेफाइट नहीं रहता, उसमें कुछ ना कुछ क्ले का कंटेंट मिला हुआ था। किसका, क्ले कंटेंट मिला हुआ होता है, ठीक है। ये मिक्सचर रहता है किसका, ग्रेफाइट का और क्ले का। क्लियर है। अब क्या रहता है, जो आपकी लीड है वो हार्ड या फिर सॉफ्ट रहती है, किस पे डिपेंड करती है कि क्ले का कंटेंट कितना मिला हुआ है, कम है ज़्यादा है, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, कम होगा तो सॉफ्ट हो जाएगा, तो क्ले के कंटेंट पर डिपेंड करता है। अब क्या रीजन है जिसकी वजह से हम लोग एज ए लीड उसका यूज कर रहे हैं, क्योंकि जो लेयर होती हैं, टू लेयर होती हैं, है ना, आपने देखा टू नहीं, आप जो एक दूसरे से अगर लेयर देखेंगे, एक दूसरे की लेयर जो रहती हैं, एक अप होती है एक डाउन होती है, तो लेयर क्या रहती हैं, वो स्लाइड करती हैं एक दूसरे के ऊपर। क्या करती हैं, स्लाइड करती हैं। It slippery and thereby leaving a mark on paper, एक दूसरे ऊपर स्लाइड करती हैं, इस वजह से पेपर पर वो मार्क छोड़ देती हैं, ठीक है। और अब देखा जो लेयर्स वगैरह होती हैं, जो लेयर वगैरह हैं उनके जो Carbon होते हैं, वीक वान डर वाल्स फोर्स की, वीक वान डर वाल्स फोर्स से वो क्या रहते हैं, अटैच रहते हैं, हेल्ड रहते हैं। Carbon जो आपके एटम रहते हैं, दूसरे दो आपकी जो पैरेलल लेयर है उनके अंदर, ये तो आप पीछे देख चुके हैं, ठीक है। तो क्या रहता है, इसकी वजह से वो स्लाइड होते रहते हैं और पेपर पर मार्क छोड़ देते हैं। तो इस वजह से हम लोग, ये रीजन है जिससे कि, अ, जो लीड है हम उसको एज ए, अ, जो आपका ग्रेफाइट है एज ए लीड हम लोग यूज करते हैं। क्लियर है।
तो ये तो आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं कि कौन सा फॉर्म है। बेसिकली कोई फॉर्म नहीं है, ये मिक्सचर होता है, एक ग्रेफाइट का मिक्सचर, ग्रेफाइट और क्ले का मिक्सचर होता है, जिसमें कि हम लोग एक, अ, मोल्ड कर देते हैं। मोल्ड का मतलब क्या होता है, मोल्डिंग करते हैं। मोल्डिंग का मतलब एक रॉड होती है, जैसे कि वहाँ पर आपकी वुड की जो आपकी पेंसिल है वहाँ पर वुड की रॉड रहती है, उसके अंदर स्पेस रहता है। तो स्पेस में हम क्या कर देते हैं, मोल्ड का मतलब क्या रहता है कि एक मोल्टन फॉर्म में रहती है, मोल्टन फॉर्म में रहती है, लिक्विड फॉर्म में रह सकती है, इस तरह से आप समझ सकते हो। तो जो आपका ग्रेफाइट और क्ले रहता है, मोल्ड आपकी, अ, लिक्विड फॉर्म में रहती है। जब इसके अंदर डालते हैं तो जैसे ये क्या हो जाता है, हार्ड हो जाता है, फिर इसके बाद आपकी जो लीड है वो कंप्लीट हो जाती है। एज ए लीड हम उसको यूज कर लेते हैं। क्लियर है? तो मोल्डिंग का मतलब एक बार और समझाता हूँ। मोल्डिंग का मतलब क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर एक कैविटी बनी हुई है, आपने क्या कर दिया, यहाँ पर एक जो आपका मिक्सचर है ग्रेफाइट और क्ले का, आपने क्या कर दिया, इसके अंदर फिल्ड कर दिया। पहले क्या था, लिक्विड फॉर्म में था, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, धीरे धीरे सॉलिडिफाई हो जाएगा, वो सॉलिड के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर आप उसको एज ए लीड यूज कर पाएंगे। नाउ ये तो था आपका लीड, जैसे हम लोग लीड यूज कर रहे हैं एज ए लीड, हम, एज ए लीड हम लोग यूज कर रहे हैं ग्रेफाइट का। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, लुब्रिकेंट। तो लुब्रिकेंट जो आपका ग्रेफाइट है as a dry lubricant use करते हैं, जैसे कि बाइसिकल की आपकी चैन हो गई या फिर मशीन पार्ट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट मशीन पार्ट्स हैं, उस पर हम लोग इसका यूज़ करते हैं। क्या रीजन है क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो इसकी लेयर्स होती हैं, पैरेलल लेयर होती हैं, एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करते रहते हैं, और साथ में नॉन वॉलेटाइल रहता है, मीन्स जल्दी से ये वेपर में कन्वर्ट नहीं होता है, और नॉन स्टिकी भी होता है, इस वजह से हम लोग इसका यूज़ करते हैं। अब क्या कौन सा फॉर्म है जो ग्रेफाइट का हम लोग यूज करते हैं, ये रहता है aqueous suspension solution of graphite and oil. Oil का और ग्रेफाइट का एक सस्पेंशन सॉल्यूशन होता है जिसका हम लोग यूज करते हैं। क्लियर। ऑयल के अलावा आप बोल सकते हैं पेट्रोलियम जेली का यूज करते हैं, ग्रेफाइट और पेट्रोलियम जेली रहता है, इनका दोनों का क्या रहता है, सॉल्यूशन रहता है, aqueous solution of aqueous suspension solution. अब as a high temperature lubricant भी यूज करते हैं। As a high temperature lubricant use मतलब क्या है, क्योंकि जो आपके मशीन पार्ट है उनको हीट करना है, उनको क्या करना है, हीट करना है, मशीन पार्ट को हीट करना है, तो उसके लिए उसकी यू उसको करने के लिए हम as a high temperature lubricant भी यूज कर लेते हैं वहाँ पे, जिससे कि जो मशीन पार्ट है वो हीटअप हो सके। और साथ में क्या है, क्यों, क्या रीजन है, क्योंकि अगर आप ऑर्डिनरी टेम्परेचर, अगर आप, अ, ऑर्डिनरी जो आपका, सॉरी, जो ऑर्डिनरी आपके लुब्रिकेंट्स होते हैं उनका यूज कर रहे हैं, जो आपके ऑर्डिनरी लुब्रिकेंट्स यूज कर रहे हैं, तो वो क्या हो जाते हैं, चैड आउट हो जाते हैं, मीन्स उनका कंबसन होना स्टार्ट हो जाता है, वो बर्न होना स्टार्ट हो जाते हैं। क्या बर्न होना स्टार्ट हो जाते हैं हाई टेम्परेचर पे। तो इस वजह से हम ऑर्डिनरी जो लुब्रिकेंट्स हैं उनका यूज नहीं कर पाते हैं। हम लोग कौन सा यूज करेंगे, हाई टेम्परेचर लुब्रिकेंट वहां पर यूज करते हैं। तो ये तो हो गया लुब्रिकेंट्स के बारे में। नाउ अब बात करते हैं रिफ्रैक्टरी क्रूसिबल। तो रिफ्रैक्टरी क्रूसिबल क्या रहते हैं, आपके जो रिफ्रैक्टरी जो आपकी क्रूसिबल रहते हैं वो क्या रहते हैं, आपकी ग्रेफाइट लाइन क्रूसिबल, मीन्स आपके क्या एक फ्लास्क टाइप में आप बोल सकते हैं या कैन वगैरह बोल सकते हैं ग्रेफाइट के।
वो क्या रहता है, इनका यूज करते हैं कहाँ पर, हाई ग्रेड स्टील या फिर एलॉय वगैरह बनाने में इसका यूज करते हैं हम लोग। आ, क्यों करते हैं, क्या रीजन है, रीजन क्या है, जैसे ग्रेफाइट आपने कैन देखी होगी, वहाँ पर आपने ग्रेफाइट जो कैन, इस तरह फ्लास्क भी बोल सकते हैं, ग्रेफाइट कैन वगैरह है, तो एक हाई टेम्परेचर में वो क्या कर सके, विद स्टैंड कर सके, हाई टेम्परेचर में क्या कर सके, विद स्टैंड कर सके, इस वजह से हम ग्रेफाइट का यूज़ कर लेते हैं वहाँ पर, ठीक है। क्योंकि ग्रेफाइट क्या रहता है, गुड कंडक्टर ऑफ हीट रहता है, जैसे आपकी हीट इंक्रीज होगी तो वो क्या कर देंगे, उसको ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। तो क्या करता है, हीट को ट्रांसफर कर देगा। कौन, ग्रेफाइट आपकी जो हीट है, एक्सेसिव हीट है, ज़्यादा हीट होगी उसको क्या कर देगा, ट्रांसफर कर देगा, क्योंकि गुड कंडक्टर ऑफ हीट रहता है। अब कौन सा फॉर्म है जो हम लोग यूज करते हैं, इसमें भी क्या रहता है, फॉर्म नहीं रहता है, ये क्या रहता है, आपका क्ले और ग्रेफाइट का मिक्सचर रहता है। इसको हम लोग हाई टेम्परेचर पे क्या करते हैं, हीटअप करते हैं। जब हाई टेम्परेचर पर हम लोग हीट करेंगे तो क्रूसिबल, जो आपका क्रूसिबल फॉर्म है, जो आपका क्रूसिबल फॉर्म है उसमें कन्वर्ट हो जाता है। किसमें कन्वर्ट हो जाता है, क्रूसिबल फॉर्म में। आपका क्रूसिबल क्या है, कुछ भी नहीं, आपका क्रूसिबल वही है जो आपका ग्रेफाइट और क्ले है, बस उसको हम क्या कर रहे हैं, हीटअप कर रहे हैं। हाई टेम्परेचर हीटअप करेंगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, आपका क्रूसिबल में कन्वर्ट हो जाता है। अब उससे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट आइटम मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, है ना, एलॉय मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, या फिर आप कोई कैन वगैरह, फ्लास्क वगैरह मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। तो ये तो था किसका, रिफ्रैक्टरी क्रूसिबल का। अब बात करेंगे कि इलेक्ट्रोड कैसे एज ए इलेक्ट्रोड यूज करते हैं ग्रेफाइट का। तो जो ग्रेफाइट है उसका एज ए इलेक्ट्रोड यूज करते हैं किसमें, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, आ, या फिर ड्राई सेल वगैरह हो गई, ये आपकी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिटिक सेल हो गई है, उसमें एसिड, आ, उसमें एसिड रेजिस्टेंट जो आपका रहता है electrode, as a acid resistant electrode use करते हैं किसमें, इलेक्ट्रोलिटिक सेल में। तो इलेक्ट्रोड के बारे में आपने बहुत सुना होगा, इलेक्ट्रोड क्या रहते हैं, जैसे बैट, आपकी जो बैटरी वगैरह है वहाँ पर एक पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड लगे रहते हैं, है ना, ये क्या होते हैं आपके इलेक्ट्रोड होते हैं, क्लियर है। तो ये आपके क्या है, इलेक्ट्रोड है। अब ये क्यों यूज करते हैं, क्या रीजन है, क्योंकि ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। जैसे आपकी जो बैटरी है वहाँ पर इलेक्ट्रोड लगे हुए हैं तो क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफर कर देंगे। आपको करना क्या है, क्यों आपको आप बैटरी वगैरह यूज कर रहे हैं, आपको इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है, क्योंकि वहाँ पर जो इलेक्ट्रोड है वो क्या है, ऐसे हैं, वो अगर ग्रेफाइट के हैं तो क्या अगर ग्रेफाइट का यूज कर रहे हैं तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, जिससे कि वो इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफर करते हैं, क्लियर है, करंट आपका ट्रांसफर हो जाए। अब साथ में क्या ये रिलेटिवली इनर्ट रहते हैं, जैसे कि आपने बैटरी वगैरह में देखा होगा तो बैटरी में इलेक्ट्रोड तो लगे हैं, साथ में क्या यहाँ पर कुछ जो एसिड वगैरह वो फिल्ड रहते हैं, तो उनके साथ रिएक्शन ना कर लें तो इनएक्टिव रहते हैं विद एसिड के साथ, एसिड के साथ कोई रिएक्शन ना करें वो। अब साथ में क्या रहता है, कौन सा फॉर्म है जो हम लोग यूज करते हैं, तो हार्ड फॉर्म रहता है ग्रेफाइट का। कौन सा फॉर्म रहता है, hard and graphite rod use करते हैं, तो हार्ड फॉर्म रहता है ग्रेफाइट का, उसका हम लोग यूज करते हैं। तो ये तो था, ये आपके यूजेस थे ग्रेफाइट के एंड आपके डायमंड के यूजेस थे, क्लियर है।
चलिए अब बात करते हैं, अब जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं, किसके बारे में देखेंगे, कोल के बारे में देखेंगे एंड इसके बाद कोक के बारे में देखेंगे एंड लैंप ब्लैक के बारे में समझेंगे। तो इसमें क्या-क्या रहेगा, आपकी अकरेंस रहेंगी, प्रॉपर्टीज रहेंगी और क्या इसके यूजेज हैं डिफरेंट डिफरेंट, आपका कोल हो गया, कोक हो गया या फिर लैंप ब्लैक हो गया। तो एक एक करके समझेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कोल के बारे में। कोल क्या होता है, देखिएगा ध्यान से। कोल क्या होता है, ये नेचुरली फॉर्म्ड होता है। कैसा, नेचुरली नेचर में प्रेजेंट रहता है, नेचुरली फॉर्म्ड होता है। और साथ में कैसे फॉर्म्ड होता है इसको भी समझिएगा। जो आपका वेजिटेबल मैटर होते हैं, जो आपके वेजिटेबल मैटर है वो आपका क्या हो सकता है, प्लांट्स भी हो सकता है और एनिमल का भी हो सकता है, ठीक है। वो आपका मैटर होता है, उसका स्लो बैक्टीरिया डिकम्पोजिशन होता है। क्या होता है, स्लो बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन होता है। अब ये सब होने में ऐसा तो है नहीं एक बार में, जैसे बैक्टीरिया डिकम्पोजिशन हो रहा है तो तुरंत हो जाता है, इसमें बहुत सारा टाइम लगता है। कितना लगता है, ओवर मिलियन ऑफ ईयर इतना टाइम लग जाता है आपका पूरा कंप्लीट कोल में कन्वर्ट होने में, ठीक है। अब साथ में क्या रहता है, influence of heat, pressure and limited air में होता है, तब जाके ये क्या होता है, कन्वर्जन होता है, ट्रांसफॉर्मेशन होता है किसका, बैक्टीरियल मैटर का इनटू कोल में। अब आप देखिएगा यहाँ पर मिलियन ऑफ ईयर लग रहे हैं, तो इसमें क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस भी होती हैं। किसकी, जो बैक्टीरिया आपका मैटर है उसकी डिफरेंट डिफरेंट स्टेज होती है। ऐसा तो है नहीं एक बार में कंप्लीट हो जा रहा है, तो आपकी क्या होती है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेज होती है। अब जो आपका रेसिड्यू है, मान लो फर्स्ट स्टेज है आपकी, वहाँ पर रेसिड्यू आपका कुछ ना कुछ रह जाता है, ठीक है। जो आपका रेसिड्यू है उस पर कुछ ना कुछ जो Carbon की अमाउंट है, Carbon का कुछ अमाउंट अलग होगा। फिर नेक्स्ट जो आपकी स्टेज होगी उसमें भी Carbon का अमाउंट होगा। फिर आपकी नेक्स्ट स्टेट जो आपकी स्टेज होगी उसमें भी Carbon का कुछ ना कुछ अमाउंट होगा। मीन्स ऐसा तो है नहीं फिक्स रहेगा Carbon, उसमें वेरिंग होता रहेगा, Carbon का जो वेरिएशन है वो होता रहेगा। तो उसी के बेसिस पे, उसी के बेसिस पे डिफरेंट टाइप के कोल निकल के आए, जिनको सबसे पहले जो फर्स्ट है, अगर आपकी जो Carbon की क्वांटिटी है सिक्सटी परसेंट है, अगर Carbon की क्वांटिटी क्या है सिक्सटी परसेंट है, तो उसको बोला जाएगा पीट। वो किसके अंदर आता है, पीट कोल के अंदर आता है। अगर सिक्सटी फाइव परसेंट है तो लिग्नाइट के अंदर आता है। अगर एटी फाइव परसेंट है तो बिटुमिनस के अंदर आता है। अगर नाइन्टी परसेंट है तो एंथ्रेसाइट के अंदर आता है। तो ये है जो Carbon, जो आपकी Carbon की क्वांटिटी, जितना Carbon की क्वांटिटी उसके उस पर डिपेंड कर रहे हैं कि कितना परसेंटेज है Carbon का, ठीक है। तो अगर कोल की बात करते हैं, पीट कोल है तो उसमें सिक्सटी परसेंट Carbon रहेगा, लिग्नाइट है सिक्सटी फाइव रहेगा, बिटुमिनस है उसमें एटी फाइव रहेगा और एंथ्रेसाइट में नाइन्टी परसेंट तक आपका क्या रहता है, Carbon का कंटेंट रहता है। क्लियर है। अब इसकी प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, लास्ट प्रॉपर्टी देखेंगे, इसकी प्रॉपर्टी देखेंगे बिटुमिनस की and bituminous and anthracite coal की। तो बिटुमिनस क्या होता है, हार्ड वैरायटी रहता है। क्या रहता है, हार्ड वैरायटी ऑफ कोल रहता है। जब इसको बर्न करते हैं, जलाते हैं, तो क्या होता है, स्मोकी फ्लेम निकलता है, ठीक है। लेकिन अगर एंथ्रेसाइट की बात करते हैं, ये सुपीरियर क्वालिटी ऑफ कोल रहता है, जिसको आप बर्न करते हैं तो कोई भी स्मोक इसमें से आपका नहीं रिलीज होता है, कोई भी स्मोक नहीं निकलता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें। अब इसके बाद यूजेस की बात करते हैं, तो यूज में देखेंगे तो कोल आपका क्या है, कोल आपका एक चीप फ्यूल है, ठीक है। ये थोड़ा सा चीप फ्यूल रहता है, सस्ता रहता है। तो अगर बात करते हैं ये क्या है, आपका चीप फ्यूल है, चीप फ्यूल की तरह हम लोग इसको यूज करते हैं।
क्योंकि जहाँ पर आपको ऐसा है कि पैसे की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है भाई और वहाँ पर आप फ्यूल वगैरह जो गुड क्वालिटी वाला फ्यूल है उसको यूज नहीं कर पाते हैं, तो वहाँ पर आप कोल का जो कोल है उसका प्रॉपर यूज कर सकते हैं। अब जैसे आपका जो पेट्रोलियम रहता है, पेट्रोलियम क्या रहता है आपका फॉसिल फ्यूल है, ठीक है, तो पेट्रोलियम भी फॉसिल फ्यूल है, ऐसा ही आपका कोल भी क्या है, एक फॉसिल फ्यूल है जिसको हम लोग यूज करते हैं। क्लियर है। अब it is also use for manufacturing, इसका यूज भी किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग के लिए। किसका मैन्युफैक्चरिंग के लिए? कोक को बनाने के लिए, और आपकी जो कोल गैस है और सिंथेटिक पेट्रोल है उनको भी बनाने के लिए हम लोग इसका यूज करते हैं। क्लियर। तो आप ध्यान रखिएगा, it is also used for manufacturing of coke, coal gas and synthetic petrol. Clear है। आप इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपका क्या है, कोक की बात करते हैं। तो देखिएगा कोक क्या है, समझिएगा ध्यान से। तो कोक देखिएगा, कोक कैसे आप इसको प्रिपेयर करेंगे, कैसे प्रिपरेशन इसकी और क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या यूज है, उसको भी देखिएगा। तो बात करते हैं कोक की। तो कोक कैसे यूज, कैसे आप मैन्युफैक्चर करेंगे, कैसे ऑब्टेन करेंगे। क्या करते हैं कि जो आपका बिटुमिनस कोल है, जो बिटुमिनस कोल है उसको हाई टेम्परेचर पे हीट करते हैं। उसको क्या करते हैं, हाई टेम्परेचर पर अबाउट लगभग आपका रहता है 1300 डिग्री सेल्सियस। कितना रहता है, 1300 डिग्री सेल्सियस। इसको आप बिल्कुल याद कर लीजिएगा कि इतने डिग्री जो आपका टेम्परेचर रहता है इस पर क्या करते हैं, उसको हीट करते हैं बिटुमिनस कोल को। तो जब आप हीट करेंगे तो क्या आपका फॉर्म हो जाता है, को जो आपका कोक है वो क्या हो जाता है, वो ऑब्टेंड हो जाता है। ठीक है। अब इसके साथ साथ ये करते हो तो हीट तो करते हैं, साथ में वहां पर क्या रहता है, वहां पर आपकी जो एयर है, एयर का एब्सेंस होना चाहिए। जो पॉइंट्स है इनका ध्यान रखिएगा, एयर का एब्सेंस होना चाहिए। तो कैसे फॉर्म हो जाता है, क्योंकि जो आपकी इम्प्योरिटीज हैं, जो इम्प्योरिटीज हैं वो क्या हो जाती है, एस्केप आउट हो जाती हैं। कौन सी इम्प्योरिटीज, जो आपकी वॉलेटाइल है, जो मीन्स आपकी वेपर में कन्वर्ट हो जाती हैं, वो क्या हो जाती हैं, एस्केप आउट हो जाती हैं। जो आपका रेसिड्यू बचता है उसको बोलते हैं कोक। रेसिड्यू आपका क्या होता है, जो रेसिड्यू आपका बचता है उसको बोलते हैं कोक। अब ये जो प्रोसेस है इसको बोला जाता है डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन ऑफ कोल। क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन ऑफ कोल। तो आप ध्यान रखिएगा, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन ऑफ कोल में क्या होता है, जो आपका कोक है वो फॉर्म्ड होता है, वो मैन्युफैक्चर्ड होता है, वो प्रिपेयर्ड होता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें। अब प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, तो प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, कोल जो आपका, जो कोल से आपका कोक जो आपने क्या किया प्रिपेयर किया, उसकी प्रॉपर्टी देखेंगे तो प्रॉपर्टी में क्या रहता है, ये आपका ब्लैक रहता है, साथ में पोरस मैटर रहता है, ये आपका क्या है, पोरस मटेरियल है, सॉरी ये आपका क्या है, पोरस मटेरियल रहता है। और साथ में क्या है, जब इसको बर्न करते हैं तो कोई भी स्मोक नहीं निकलता है, जब आप इसको बर्न करेंगे तो कोई भी स्मोक नहीं निकलता है। और साथ में नॉन कंडक्टर ऑफ हीट भी रहता है, और ये स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। इस पॉइंट, इस पॉइंट को आप बिल्कुल अंडरलाइन कर लीजिए, ध्यान रखिएगा कि जो आपका कोक है वो क्या रहता है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है। स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होने की वजह से हम जब आप फर्दर शायद नाइन्थ या टेंथ क्लास में देखेंगे तो प्रोड्यूसर गैस और वाटर गैस इससे क्या किया जाता है, मैन्युफैक्चर की जाती है due to strong reducing agent. Sorry, हम्म, सॉरी, थोड़ा सा पानी पी लूँ। हाँ <clears throat> हाँ, अब देखिएगा क्लियर है। अब इसके बाद देखिएगा तो ये क्या है कि स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होने की वजह से इसका यूज किया जाता है for manufacturing the water gas and producer gas. ठीक है, वाटर गैस और प्रोड्यूसर गैस, अ, को बनाने में इसका यूज किया जाता है। अब साथ में स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट है तो इस as reducing agent in iron and steel production, steel और आयरन प्रोडक्शन में भी इसका यूज किया जाता है। क्लियर है। तो एक, एक यूज किया जाता है इसको एज ए फ्यूल यूज किया जाता है, जहाँ पर आपको स्मोक ऐसा, वहाँ पर ऐसा आपको वो चाहिए, ऐसा आपको फ्यूल चाहिए जहाँ पर आपको कि कोई भी स्मोक की रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है, वहाँ पर क्या आपको, आप चाहते हैं कि भाई स्मोक वहाँ पर ना निकले, बिल्कुल भी स्मोक ना निकले। ठीक है, तो आप वहाँ पर इसको एज ए यूज कर सकते हैं जहाँ पर आपका स्मोक ना निकले और इसको एक एज ए फ्यूल यूज किया जाता है। <clears throat> ठीक है, तो ये तो हो गया कोक के बारे में। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट, अ, पॉइंट की तरफ चलते हैं। अब बात करते हैं लैंप ब्लैक की। तो लैंप आपका जो ब्लैक है उसको सूट भी बोला जाता है या Carbon ब्लैक भी बोला जाता है, ये इसके नाम है। अब इसको कैसे प्रिपेयर किया जाता है, कैसे ऑब्टेन किया जाता है, आपको कोई भी जो आपका सब्सटेंस है उसमें Carbon, उसमें Carbon की क्वांटिटी, Carbon का अमाउंट ज़्यादा है, Carbon रिच जो सब्सटेंस रहता है उसको क्या करिए, बर्न करिए। तो बर्न करेंगे, जैसे कि आपका केरोसिन ऑयल हो गया, केरोसिन ऑयल हो गया, इसको आप लिमिटेड सप्लाई ऑफ एयर में क्या करेंगे, बर्न करेंगे तो इनकम्प्लीट कंबसन होता है और वहाँ से आपका क्या होता है, जो स्मोक है वो लिबरेट होता है। जैसे आप उसको बर्न करेंगे, जैसे मान लो आपने सब्सटेंस को क्या किया, बर्न कर, बर्न करना स्टार्ट किया, वहाँ पर जो एयर की सप्लाई वो लिमिटेड है, बर्न करना स्टार्ट करेंगे तो क्या होता है, एक इनकम्प्लीट कंबसन होता है और वहाँ पर ये, वहाँ पर क्या होता है, इनकम्प्लीट कंबसन के साथ साथ स्मोक लिबरेट होता है। जैसे स्मोक लिबरेट होगा उसको आप पास करिए किसी चैम्बर में, उसको, आ, उसको चैम्बर में कलेक्ट कर लीजिए, कोई भी चैम्बर है, अगर किसी चैम्बर के थ्रू आप क्या करेंगे उसको कलेक्ट करेंगे तो या फिर चैम्बर वहाँ पर लगा दीजिए। एक, अ, जो चैम्बर है वो आपका क्या कूलिंग पार्ट होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो आपका स्मोक है हल्का लिटिल बिट क्या रहता है, वार्म रहता है, तो आपका वो क्या रहना चाहिए, चैम्बर जो वाला पार्ट है वहाँ पर आपने लगा दिया जहाँ से आपका जो स्मोक है वो क्या पास आउट हो रहा है, वो निकल रहा है, ठीक है। तो फिर क्या होता है, जो आपका, जो आपका स्मोक है वो वहाँ पर कलेक्ट हो जाता है, वो क्या होता है, सेटल डाउन हो जाता है, जो आपका चैम्बर है वहाँ पर सेटल डाउन हो जाएगा। फिर आप उसको कलेक्ट कर सकते हैं बाई स्क्रैपिंग, स्क्रैपिंग से कलेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। एक बार और समझाता हूँ क्या करते हैं इसमें कि जो आपका स-, सब्सटेंस है जिसमें Carbon की क्वांटिटी ज़्यादा रहती है उसको आप बर्न करिएगा। उसको जैसे बर्न करेंगे तो एक स्मोक, स्मोक क्या होता है, large amount of smoke liberate होता है। अब इसको आप पास करिए किसी चैम्बर के थ्रू, चैम्बर के थ्रू पास करेंगे तो क्या हो जाता है, जहाँ पर आपका कूलर पार्ट है, जो चैम्बर आपका कूलर पार्ट है वहाँ पे ही कलेक्ट हो जाता है, वहाँ पर क्या हो जाता है, ये सेटल डाउन हो जाता है, गिर जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उसको कलेक्ट कर सकते हैं बाय स्क्रैपिंग। स्क्रैपिंग मतलब उसको किसी, अ, नुकीला जो आपका, अ, कोई भी आपकी की हो सकती है उससे आप खरोच के उसको कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये है आपका लैम्प ब्लैक, ठीक है, इस तरह से प्रिपेयर किया जाता है।
नाउ अब बात करते हैं इसकी, अ, जो प्रॉपर्टीज है उसकी बात करेंगे तो एक आपका एक सॉफ्ट ब्लैक पाउडर रहता है। कैसा रहता है? ये सॉफ्ट ब्लैक पाउडर रहता है which is almost pure form of carbon, ये Carbon का प्योर फॉर्म रहता है। अब इसकी बात करते हैं अगर, और साथ में बात करते हैं it burn with little smoke, और साथ में ये बर्न होता है किसके साथ? लिटिल स्मोक के साथ बर्न होता है, और non conductor of heat and electricity रहता है। क्या रहता है? Non conductor of heat and electricity. अब जो इसका यूज है, जो यूज है कहाँ पर यूज किया जाता है इसका, कहाँ पर यूज किया जाता है? Use for making the printer जो इंक रहती है, जो प्रिंट की जो आपका प्रिंटर रहता है उसकी इंक रहती है उसको बनाने के लिए, और जो आपकी, अ, शू पॉलिश होती है, ब्लैक शू पॉलिश होती है उसको, उसको, अ, बनाने के लिए यूज किया जाता है। साथ में टा-, साथ जो आपकी टाइपराइटर रिबन होता है उसको, उसको बनाने में यूज किया जाता है। एंड आपकी जो ब्लैक पेंट रहते हैं उनको बनाने में, और साथ में जो आपने देखा है जो रबर टायर्स देखे हैं उसकी जो फिलर, फिलर की तरह यूज किया जाता है इसको, filler used as filler in rubber tyre. तो ये तो थे क्या आपकी यूजेस थे लैंप ब्लैक के बारे में, ठीक है, या इसका नाम जो है सूट है या फिर Carbon ब्लैक है, ठीक है, आप इसको ध्यान रखिएगा। तो ये तो था आपका इस टॉपिक के बारे में। चलिए अब बात करते हैं, अब जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है आपका? चारकोल। तो चारकोल में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले पढ़ेंगे वुड चारकोल, एंड इसमें आपका शुगर चारकोल भी है, एंड नेक्स्ट आपका रहेगा बोन चारकोल, ठीक है। तो पूरा का पूरा जो एक्सप्लेनेशन है, सबसे पहले जो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका कौन सा है, आपका वुड चारकोल है। तो बेसिकली हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, वुड चारकोल के बारे में पढ़ेंगे, और हल्का सा शुगर और आपका जो बोन है चारकोल का उसका ओवरव्यू आपको मैं दूँगा बाद में, ठीक है। तो देखिए ध्यान समझिएगा क्या आपका वुड चारकोल, तो वुड चारकोल में देखेंगे प्रिपरेशन इसकी क्या है, प्रॉपर्टीज क्या है, क्या इसकी यूजेज है, तो देखिएगा। तो जो आपकी वुड चारकोल है वो कैसे प्रिपेयर किया जाता है, वो ऑब्टेन किया जाता है by the process of destructive distillation of wood. Wood का क्या किया जाता है, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन किया जाता है वुड का। उससे जो आपका रेसिड्यू बचता है वो आपका होता है वुड चारकोल। अब इसमें देखिएगा जो आपका डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन वुड हो रहा है उसमें कौन-कौन से आपके जो प्रोडक्ट है वो फॉर्म होते हैं, आपके कौन-कौन से जो प्रोडक्ट है वो फॉर्म होते हैं। आपका लिक्विड प्रोडक्ट होता है, एक आपका गैस होता है एंड रेसिडुअल प्रोडक्ट। तो तीनों ही जो प्रोडक्ट है आपके वो फॉर्म होते हैं, liquid product, gaseous product and आपका रेसिडुअल प्रोडक्ट। तो जो आपका लिक्विड वाला पार्ट होता है वो होता है आपका पायरोलिग्नियस। क्या होता, जो आपका लिक्विड वाला पार्ट होता है वो क्या होता है, पाय-, पायरोलिग्नियस एसिड रहता है, और साथ में आपका वुड टार रहता है। तो दो आपके प्रोडक्ट होते हैं, कौन से, लिक्विड वाले, पायरोलिग्नियस एसिड एंड आपका वुड टार। नेक्स्ट जो आपका गैसियस प्रोडक्ट होता है वो होता है आपका वुड गैस। कौन सी होती है, वो आपकी वुड गैस होती है। नाउ अब जो आपका नेक्स्ट जो आपका पार्ट रहता है वो आपका कौन सा रहता है, रेसिडुअल प्रोडक्ट, जिसकी आपको रिक्वायरमेंट है, जो आप चाहते हैं, जो आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, वो आपका क्या रहता है, वो आपका वुड चारकोल रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, इसको प्रिपेयर कर सकते हैं by the destructive distillation of the wood.
नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट, अ, जो पॉइंट आपकी प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। तो प्रॉपर्टी में देखेंगे इसका जो कलर रहता है ग्रेस ब्लैक रहता है। क्या रहता है? ग्रेस ब्लैक रहता है और साथ में सॉफ्ट रहता है। आपने देखा वुड आपका क्या रहता है? सॉफ्ट रहता है, तो इस वजह से ये भी सॉफ्ट रहता है। और पोरस, पोरस सॉलिड रहता है, मीन्स छोटे-छोटे होल इसके अंदर रहते हैं। और जैसे कि वुड आपका क्या रहता है, गु-, आपका bad conductor of heat and electricity रहता है, ऐसे ही आपकी जो, जो आपका वुड चारकोल है वो भी क्या रहता है? Bad conductor of heat and electricity. Clear है। अब इसका क्या रहता है कि जो इसका जो सरफेस एरिया रहता है, जो सरफेस एरिया की बात करते हैं, wood charcoal has a very large surface area. Large surface area होने की वजह से क्या करता है, एक जो गैस रहती है, जो आपकी गैसेस रहती हैं, उसका लार्ज वॉल्यूम को एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या कर लेता है, उसके जो लार्ज वॉल्यूम है सॉरी एब्जॉर्ब कर लेता है। अब देखिए यहाँ पर एब्जॉर्ब नहीं एब्जॉर्ब लिखा है। क्या लिखा है? एब्जॉर्ब। एब्जॉर्ब अलग होता है और एब्जॉर्ब अलग होता है, दोनों में डिफरेंस होता है। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि एब्जॉर्ब होता क्या है। तो अब आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि जो आपका वुड चारकोल रहता है उसका क्या रहता है, लार्ज सरफेस एरिया रहता है। इस वजह से लार्ज अमाउंट ऑफ जो, अ, गैसेस है, जो गैसेस का वॉल्यूम है, उसको क्या कर लेता है, उसको एब्जॉर्ब कर लेता है सरफेस एरिया की वजह से, क्योंकि लार्ज सरफेस एरिया है। अब एडजॉर्प्शन की बात करेंगे तो एडजॉर्प्शन क्या रहता है, एडजॉर्प्शन एक प्रॉपर्टी है, समझ गए ध्यान से। एडजॉर्प्शन क्या है, एक आपकी प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी है जिसमें कि जो आपका, जो भी आपका मटेरियल है, जो आपका मैटर है, वो क्या कर रहा है, वो क-, ये गैसेस और लिक्विड को क्या कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है। मीन्स बोल सकते हैं कि एक्युमुलेट कर रहा है। क्या कर रहा है, सरफेस पे एक्युमुलेट कर रहा है। एक सरफेस फेनोमेना होती है, ये क्या होती है, एक सरफेस फेनोमेना होती है, सरफेस फेनोमेना है। इसके अकॉर्डिंग क्या रहता है, जो आपका गैस है, जो आपका लिक्विड है, वो क्या हो जाता है, एक्युमुलेट हो जाता है on the surface of the, आपका कोई भी सब्सटेंस दे रखा है उसके सरफेस पे क्या हो जाता है, एक्युमुलेट हो जाता है। क्लियर है? एक बार और ध्यान समझना। एब्जॉर्प्शन में क्या हो जाता है, कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाता है, बॉडी के अंदर चला जाता है। लेकिन एडजॉर्प्शन, एडजॉर्प्शन में क्या होता है कि सरफेस पे एक्युमुलेट हो जाता है। सरफेस पे जो आपका लिक्विड है, जो आपका गैस है, वो क्या हो जाएगा, एक्युमुलेट हो जाएगा। इसलिए इसको बोला जाता है सरफेस फेनोमेना है। ये क्या है, एक सरफेस फेनोमेना होती है। नाउ अब बात करते हैं कि जो अगर आपको एडजॉर्प्शन कैपेसिटी बढ़ाना है, क्योंकि जो आपका वुड चारकोल है उसकी अगर आपको एडजॉर्प्शन कैपेसिटी इंक्रीज करना है तो एंड how to increase, कैसे आप इंक्रीज करेंगे, कैसे इंक्रीज करेंगे। अगर जो आप इंक्रीज कर रहे हैं, पहली बात तो जो जिस तरह से आप इंक्रीज कर रहे हैं उस प्रोसेस को बोला जाता है एक्टिवेशन। अगर आप क्या कर रहे हैं, एडजॉर्प्शन कैपेसिटी को इंक्रीज कर रहे हैं वुड चारकोल की, उस प्रोसेस को बोला जाता है एक्टिवेशन। अब जो एक्टिवेट आपने किया, एक्टिवेशन किया, उसकी वजह से जो आपका चारकोल आया उसको बोला जाता है एक्टिवेटेड वुड चारकोल। क्या बोलते हैं उसको, एक्टिवेटेड वुड चारकोल। ध्यान समझिएगा, पहले आपके क्या था, नॉर्मल चारकोल था, नो-, आपका नॉर्मल वुड चारकोल था। अब आपने क्या कर दिया, उसको एक्टिवेट कर दिया, एक्टिवेशन कर दिया उसका। तो फिर आपका जो चारकोल प्रोड्यूस होगा, प्रिपेयर्ड होगा, वो आपका कौन सा रहेगा, एक्टिवेटेड वुड चारकोल।
क्लियर है? आप इसको कैसे फो-, कैसे, अ, प्रिपेयर करते हैं, कैसे करते हैं, किस तरह से इसको फॉर्म करते हैं, उसको भी समझ लीजिएगा। तो एक-, जो आपका एक्टिवेशन है, जो एक्टिवेशन प्रोसेस है, उसको कैसे करते हैं, आपको क्या करना है, जो चारकोल आपका वुड चारकोल है उसको हीट करना है। किसमें, फर्नेस, एक रिटॉर्ट्स, जो आपकी रिटॉर्ट्स होती है, रिटॉर्ट्स मीन्स बोल सकते हैं आप एक ब्लास्ट फर्नेस है, आपकी फर्नेस होती है। तो फर्नेस में आप इसको क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं। हीट करते हैं अप टू कहाँ तक, आपको 900 डिग्री सेल्सियस, 900 डिग्री सेल्सियस तक आप उसको क्या करें, हीट करेंगे। इतना टेम्परेचर होना चाहिए, कितना होना चाहिए, अबाउट 900 डिग्री सेल्सियस। जैसे आप उसको हीट के यहाँ तक करते चले जाएँगे तो फिर इसके बाद क्या करेंगे, पास कर देंगे जो स्टीम है इसके ऊपर से स्टीम पास करेंगे। जैसे स्टीम पास करेंगे तो इसकी जो इम्प्योरिटीज हैं जो सरफेस पे आ जाती हैं वो रिमूव हो जाएँगी, सरफेस पे इम्प्योरिटीज रिमूव हो जाएँगी। इस साथ साथ अब इसकी जो कैपेसिटी है, जो इसकी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है, एब्जॉर्प्शन जो कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो जाती है अप टू 100 फोल्ड तक। 100 फोल्ड तक क्या हो जाती है, इसकी जो कैपेसिटी है एब्जॉर्प्शन की वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। तो क्लियर हो गया, समझ में आ गया जो एक्टिवेशन है वो किस तरह से प्रोसेस की जाती है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आपका क्या है, एफिनिटी फॉर ऑक्सीजन। ऑक्सीजन के लिए किस तरह से वर्क करता है, किस तरह से वर्क करता है, एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क करता है। एक जो आपका वुड चारकोल है वो किस तरह वर्क करता है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क करता है। अगर आप क्या करेंगे, अगर आप क्या करेंगे, इसकी रिएक्शन करवाएँगे किसके साथ, कोई पर्टिकुलर मेटालिक ऑक्साइड दे रखी है, मीन्स आप बोल सकते हो हीटेड मेटालिक ऑक्साइड है, उससे रिएक्शन करवाएँगे तो उसका क्या हो जाएगा, उसका रिडक्शन हो जाता है किसमें, पर्टिकुलर मेटल में। क्या हो जाता है, वो रिड्यूस हो जाता है, पर्टिकुलर मेटल में रिड्यूस हो जाता है। जैसे यहाँ पे दे रखा है जिंक ऑक्साइड, तो जिंक ऑक्साइड दे रखा है, ये मेटालिक ऑक्साइड दे रखी है, आयरन ऑक्साइड दे रखा है। तो जैसे ही Carbon के साथ रिएक्शन होगी, Carbon के साथ रिएक्शन होगी तो वो क्या कर देगा, इसको रिड्यूस कर देगा टू इसके पर्टिकुलर मेटल में। तो जिंक ऑक्साइड से जिंक बन गया आपका, और आयरन ऑक्साइड से आपका क्या बन गया, आयरन बन गया। क्लियर है। अब इसको क्या करेंगे, जो वुड चार, जो आपका वुड चारकोल है, अगर इससे रिएक्शन करवाएँगे स्टीम से, अगर, अ, सुपर हीटेड स्टीम है इसके साथ रिएक्शन करवाएँगे तो क्या हो जाता है, इसको भी रिड्यूस कर देता है इनटू हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में रिड्यूस कर देता है, और साथ में फॉर्मेशन होती है किसकी, Carbon monoxide, Carbon monoxide की फॉर्मेशन होती है। अब देखिएगा पीछे आपने देखा था जैसे वाटर गैस के बारे में आपने मैंने बताया था थोड़ा सा, वाटर, अ, जो आपको वाटर गैस है उसका नाम आया था। तो वाटर गैस क्या होता है, वाटर गैस आपका क्या रहता है, मिक्सचर रहता है Carbon monoxide and H two, किसका, हाइड्रोजन गैस का, दोनों का ये मिक्सचर रहता है, इसको बोलते हैं वाटर गैस। क्लियर है? तो ये पॉइंट आपको आप क्लियर हो गए होंगे सारे। नेक्स्ट अब चलते हैं, बात करते हैं यूजेज की। तो यूजेज कहाँ कहाँ पे इसका यूज किया जाता है। अगर यूज की बात करते हैं तो जो वुड चारकोल होता है वो हाउस होल्ड जो फ्यूल होता है उसमें यूज किया जाता है। हाउस होल्ड फ्यूल का मतलब कि जैसे कि आपको, अ, उसको क्या करना, इग्नाइट करना, ईजिली, ईजी वे में इग्नाइट हो जाता है, और साथ में क्या है कि स्मोक भी बहुत कम निकलता है, बिल्कुल विदाउट, बहुत कम स्मोक, ना के बराबर स्मोक निकलता है, उसको आप बर्न कर सकते हैं, ठीक है, बर्न कर लेते हैं। और साथ में as an absorbent, absorbent use भी इसको किया जाता है, क्योंकि बहुत सारी जो गैसेस होती हैं उनको एब्जॉर्ब कर लेता है।
आपकी कोई भी हो सकती है, पॉइजनस गैस हो सकती है, आपकी फॉल गैस हो सकती है, किसी भी गैस को एब्जॉर्ब कर लेगा ये, इसलिए एक एब्जॉर्बेंट की तरह इसको यूज किया जाता है। नाउ साथ में कि it, it also absorb organic colour matter, ये जो आपके कलरिंग मैटर होते हैं उनको भी उनको भी क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए इसको बोला जाता है is use as the decoloring agent, इसको डीकलरिंग एजेंट भी बोला जाता है, इसकी तरह इसको यूज किया जाता है, ठीक है, डीकलरिंग एजेंट। नाउ ये तो हो गया इसके यूजेज के बारे में, आ, ये तो अब टॉपिक आपका फिनिश हो जा रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका क्या है कि जो आपकी शुगर चारकोल है एंड आपका जो बोन चारकोल है, बोन देखिए बोन चारकोल आपने वहां पे देखा था कि डिस्ट्रक्शन डिस्टिलेशन ऑफ वुड हो रहा था। अगर आपको बोन चारकोल चाहिए, अगर बोन चारकोल आपको क्या करना है, प्रिपेयर करना है, तो वो किससे करेंगे, destruction, destructive distillation of animal bone. तो एनिमल बोन का क्या करेंगे, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलाइजेशन करेंगे। अगर आपको शुगर चारकोल चाहिए तो क्या करेंगे, destructive distillation of cane sugar. तो इस तरह से आप sugar charcoal and bone charcoal, bone charcoal आप प्रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो नाउ दिस इज द, ये आपका टॉपिक था, क्लियर है। Now this is the end of the video. अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिएगा, अगर कोई क्वेरी है तो आप उसको कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये आपका फर्स्ट पार्ट है Carbon and its compound का, ठीक है। सेकंड पार्ट मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा। तो ये फर्स्ट पार्ट है, काफ़ी लेंदी चैप्टर है, इसको आप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से अच्छे से समझिएगा। अब इसका जो नेक्स्ट पार्ट है मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दूंगा। Now thank you for watching, thank you very much, thank you very much.